आप सभी का स्वागत है UP Academy for Civil Services में। मैं मानस पांडे आपको पूरी की पूरी संपूर्ण पॉलिटी सिर्फ दो वीडियो में कंप्लीट कर रहा हूं और इन दो वीडियो में मैं पिछले 30 सालों में पूछे गए 1200 प्रश्नों को कंप्लीट कर रहा हूं। तो आपसे मेरी ये गुजारिश है कि आप किसी भी एग्ज़ाम को उत्तर प्रदेश का देने जाएं उसके पहले देखिए सत्तर सत्तर अस्सी हज़ार का आप कोचिंग का किराया देते ही हैं, रहने खाने का देते ही हैं। मैं आपको फ्री में दो एडवाइस दे रहा हूँ कि एग्ज़ाम में जाने से पहले कम से कम पाँच बार मेरी ये दो वीडियो आप बस आप देख के चली जाइएगा। पाँच पाँच बार दो वीडियो है, दोनों वीडियो कितनी बार देखेंगे? पाँच पाँच बार। टोटल तीन घंटे की वीडियो है, दोनों वीडियो को मिला दीजिए तो डेढ़ घंटा डेढ़ घंटा, ठीक। आप इन दो वीडियो को पढ़ लीजिए। फिर मैं आपको ये चैलेंज के साथ कह रहा हूँ कि इन दो वीडियो से यूपी पीसीएस में पंद्रह प्रश्न आएंगे, पंद्रह प्रश्न आएंगे। 2023 प्रीलिम्स में पंद्रह प्रश्न आए हैं, 2024 प्रीलिम्स में भी पंद्रह प्रश्न आएंगे, 2025 प्रीलिम्स में भी पंद्रह, चौदह, पंद्रह प्रश्न आएंगे इंडियन पॉलिटी से। अब आप फिर एपीएस दीजिए, roaro दीजिए या उत्तर प्रदेश का कोई भी पेपर दीजिए, आपको यही प्रश्न घुमा फिरा के मिलेंगे। तो बिना समय बर्बाद किए हुए मैं आपको ले चलता हूं आज वहीं पे जहां मैंने कल छोड़ा था पिछली वीडियो में। डेढ़ घंटे की ये वीडियो होगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा। आपको सिर्फ दो काम करने हैं, एक तो दो वीडियो को बार-बार रटना है, प्लस TOPPERSCODE पे इसकी फ्री पीडीएफ मैंने डाल रखी है फ्री मटेरियल के नाम से। साथ ही साथ TOPPERSCODE उत्तर प्रदेश की सबसे बेस्ट एप्लीकेशन है, उसमें कुछ सही गलत जो जैसा उसको वैसे ही रट लीजिए, वही आपको पास कराएगा, ठीक। तो वो TOPPERSCODE पे आप ध्यान देंगे तो जितनी भी टेस्ट सीरीज़ है, अगर पॉलिटी का एक भी प्रश्न है तो वो इसी में से एक है। तो आपको इस पीडीएफ को रट डालना है, उसके बाद आप TOPPERSCODE पे प्रश्न को सॉल्व करिए और एग्जाम में गारंटी के साथ आपसे वो सही होगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की इस वीडियो की उसी जगह से कि प्रश्न नंबर पहला, भारतीय संसद की संप्रभुता किससे प्रतिबंधित है? याद रखिए भारत की संसद संप्रभु नहीं है और इसकी संप्रभुता प्रबंधित करता है क्या? न्यायिक, क्या न्यायिक समीक्षा से, जुडिशियल रिव्यू से। ये कौन करता है? सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट करता है। संसद के अधिकारी कौन-कौन होते हैं? आपको मैंने इस बारे में ऑलरेडी एक वीडियो की एक सीरीज चौंसठ पैंसठ वीडियो इंडियन पॉलिटी की बना रखी है, आप उसको ज़रूर देख लीजिएगा। पाँच पाँच मिनट के देखना चाहें तो, नहीं देखना चाहें कोई मतलब नहीं, फिर भी इसका जवाब आपको वहां से मिल जाएगा। संसद के अधिकारी कौन-कौन है? संसद का, लोकसभा का अध्यक्ष भी अधिकारी होता है, लोकसभा का उपाध्यक्ष, लोकसभा के महासचिव, राज्यसभा के अध्यक्ष। इसके अतिरिक्त आपको सामने यहाँ मैं दिखा दूं कि सभापति, राज्यसभा का उपसभापति, सभापति, उपसभापति, राज्यसभा का अध्यक्ष मतलब महासचिव टाइप का, ठीक, और अध्यक्ष, उपाध्यक्ष और महासचिव लोकसभा के, ये सारे संसद के अधिकारी कहे जाते हैं। अच्छा, ये एक और ज़रूरी प्रश्न, कौन संसद में एक गैर सरकारी सदस्य कहा जाता है? याद रखिए मंत्रियों को, संसद में मंत्रियों को छोड़ दीजिए, किसको छोड़ दीजिए? मंत्रियों को छोड़ दीजिए, बाकी सभी सांसद गैर सरकारी कहे जाते हैं। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अब कुछ लोगों का कहना होता है कि सर ये बताइए सिर्फ पीसीएस में प्रश्न आया है, गलत। ये प्रश्न पीसीएस में आया है, इसके ऊपर देखिए यूपी एलडीए यूडीए में आया है, यूपी लोअर में भी आया है। तो आप यहाँ पे सिर्फ पीसीएस के लिए नहीं पढ़ रहे हैं, उत्तर प्रदेश की हर परीक्षा में यहीं से प्रश्न आएगा। अगला आ जाइए, अगले प्रश्न पर, निम्न में से कौन संसद सदस्यों का सामूहिक विशेषाधिकार नहीं है? याद रखिए, संसद के सदस्य न्याय निर्णय, न्याय के निर्णय सेवा से मुक्त है, मतलब वो कोई जुडिशियल चीज़ों में नहीं है, तो साक्षी के रूप में उपस्थित होने से स्वतंत्रता, याद रखिए ये विशेषाधिकार नहीं है। ठीक, भारत में प्रेसिडेंट है किंतु प्रेसिडेंसी नहीं है, यहाँ एक मंत्री परिषद है। इसका सीधा सीधा एक्सप्लेनेशन देखिए, क्योंकि एग्जाम में ये दो बार आ चुका है और बहुत ये इस पे मत जाइए, ये दो बार आ चुका है। भारत ने, आपको भी फिर मैं यही सेम प्रश्न दिखाऊंगा, भारत ने ब्रिटेन से संसदीय प्रणाली ग्रहण की जिसमें राज्य प्रमुख केवल नाम मात्र, जैसे भारत में जो राष्ट्रपति है वो सिर्फ नाम मात्र का प्रधान है, असली प्रधान होता है भारत में भारत का प्रधानमंत्री। याद रखिएगा, भारत में असली प्रधान कौन है? प्रधानमंत्री। तो सही दोनों हैं लेकिन एक दूसरे का सही एक्सप्लेनेशन नहीं है। ठीक है, अब अगला आ जाइए नेक्स्ट प्रश्न, और ये लास्ट प्रश्न है पिछले वाले टॉपिक का। भारतीय राजनीति पद्धति के बारे में कौन सा कथन सही नहीं है? राष्ट्रपति पद्धति की सरकार भारत में नहीं है, अमेरिका में है। अब आ जाइए प्रेसिडेंट से संबंधित, थोड़ा तेजी से हम लोग पढ़ेंगे ताकि हर चीज़ को हम लोग कवर कर सकें जल्दी जल्दी। तो संविधान के अनुसार भारतीय राष्ट्रपति की कार्यपालिका शक्तियों से संबंधित क-, इन कथनों पर विचार करें। संविधान के अनुच्छेद तिरपन ए के अनुसार कार्यपालिका शक्तियों का उपयोग करना चाहिए। प्रधानमंत्री राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाएगा पचहत्तर ए। मंत्रियों की नियुक्ति प्रधानमंत्री के परामर्श के बिना नहीं कर सकता, के बिना कर, ये देखिए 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 ध्यान से, आपको सही गलत एकाएक उसी में से पता चल जाएंगे। जैसे वह मंत्रियों की नियुक्ति, याद रखिए राष्ट्रपति सभी मंत्रियों की नियुक्ति पहले प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है, फिर प्रधानमंत्री की सलाह पर किसकी नियुक्ति करता है, अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है। तो यहाँ तीसरा पद, जो तीसरा हायरार्की है वही गलत है, जो तीसरा ऑप्शन है वो गलत है। तो सही क्या होगा, एक दो चार ऑप्शन हो जाएगा डी। बाकी का सब सही है। वह संविधान के तिरपन ए के अनुसार कार्यपालिका शक्तियों का उपयोग करता है, बिल्कुल। पचहत्तर वन के अनुसार वो किसका वो करता है, वो मुख्य प्रधानमंत्री की नियुक्ति करता है। भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? ऑब्वियसली याद रखिए भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति भारत का राष्ट्रपति करता है। ये एक संवैधानिक स्वायत्त निकाय है। हाल ही में मोदी गवर्नमेंट ने इसमें एक चेंज करने की कोशिश की, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए वो क्या था। राष्ट्रपति के पुनर्निर्वाचन के लिए पात्रता का क्या प्रावधान है? ठीक, यहाँ पे आप ध्यान से देखिए, पुनर्निर्वाचन के लिए ये देखिए आर्टिकल नंबर 57, आप इसको अच्छे से रट लीजिए। छप्पन क्या कहता है पदावधि, सत्तावन क्या कहता है पुनर्निर्वाचन, अट्ठावन क्या कहता है राष्ट्रपति के लिए अर्हता और उसके बाद पद के लिए शर्तें। इसको रटने का एक शॉर्टेस्ट तरीका मैंने अनुच्छेदों का जब मैंने बताया था कि बावन से लेके 250 तक के अनुच्छेद तक को कैसे आसानी से रट सकते हैं बिना लोड लिए, तो ये मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, आप उसको जरूर देखिएगा। भारत का कौन सा राष्ट्रपति सर्वसम्मति से चुना गया? नीलम संजीव रेड्डी, याद रखिएगा नीलम संजीव रेड्डी सर्वसम्मत से बिना मतलब बिना किसी विरोध के चुने गए, याद रखिएगा। ये छठे राष्ट्रपति थे, तो इनके बारे में आ सकता है। निम्न में से किसने भारत के राष्ट्रपति का पद ग्रहण करने से पूर्व उपराष्ट्रपति के पद पर कार्य नहीं किया?
अब यूपी पीसीएस के ये पेट प्रश्न है। आजकल यूपी पीसीएस में ऐसे प्रश्न बहुत आ रहे हैं, ये बात आपको समझ लेनी चाहिए और इसलिए इस टाइप के प्रश्नों को जरूर पढ़िएगा। ये जो नीलम संजीव रेड्डी थे ये मुख्यमंत्री थे, ये उपराष्ट्रपति कभी नहीं, मतलब कभी उपराष्ट्रपति नहीं काम किए थे, ठीक। तो इसका मतलब आर वेंकटरमन उपराष्ट्रपति थे, जाकिर हुसैन जी उपराष्ट्रपति थे, शंकर दयाल शर्मा उग्र भी उपराष्ट्रपति थे, लेकिन नीलम संजीव रेड्डी उपराष्ट्रपति नहीं थे राष्ट्रपति बनने के पहले। प्रश्न सुन लीजिएगा, राष्ट्रपति बनने के पहले कौन उपराष्ट्रपति पद पर नहीं रहा? तो नीलम संजीव रेड्डी। किसके पास विदेशी संधियों पर बातचीत करने की शक्ति है? राष्ट्रपति के पास है। अगला आ जाइए, राष्ट्रपति के नामांकन में कितने प्रस्तावक कितने अनुमोदक, ये मैं बहुत अच्छे से पढ़ा चुका हूँ। पचास प्रस्तावक पचास अनुमोदक, ठीक है। उन्नीस सौ सत्तानवे से पहले दस दस थे, फिर इसको बढ़ा दिया गया। भारत का राष्ट्रपति अपने पद ग्रहण करने की तिथि से पाँच वर्ष की अवधि तक कार्य करेगा, ये तो सही बात है। दूसरा, राष्ट्रपति यदि आवश्यक हो तो अपना त्यागपत्र भारत के सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को प्रस्तुत करेगा, ये तो कहीं नहीं लिखा। राष्ट्रपति अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति को देता है, याद रखिएगा, वो अपना त्यागपत्र किसको देता है? उपराष्ट्रपति को, ये मैंने आपको पढ़ाया है। तो आप प्रश्नों की क्वालिटी देखिए, दो ऑप्शन, दो क्वेश्चन दे दिया, दो आपको सेंटेंस दे दिए, उनमें से सही गलत। अब आजकल इसी टाइप के प्रश्न यूपीपीएससी में आते हैं। आप इसके अलावा कुछ और पढ़ रहे हैं तो मत पढ़िए, इसी टाइप के प्रश्नों की प्रैक्टिस होनी ज़रूरी है। और इनकी प्रैक्टिस कब होगी? जब आपका बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। आपका बेसिक कॉन्सेप्ट कब क्लियर होगा? जब आप एम लक्ष्मीकांत को कम से कम पाँच बार अच्छे से रट लेंगे। देखिए दुनिया छोटी सी है, आपको एक बुक पढ़नी है एम लक्ष्मीकांत, अगर आपने उसको दस बार पढ़ लिया तो आप टॉप कर जाएंगे एग्जाम। आप दुनिया भर टहलते रहें, मतलब देखिए गिन के आठ बुकें हैं भैया, वो आठ बुक पढ़ लीजिए, आईएएस बन जाइए, प्रीलिम्स निकल जाता है। वो आठ बुक पढ़ लीजिए, पीसीएस निकाल लीजिए। तो कुल मिला के दुनिया सिर्फ बेवकूफ़ बनाती है और आप खुद बनते हैं। क्यों? क्योंकि आप दर दर भटक रहे हैं अच्छे कंटेंट की तलाश में, लेकिन कंटेंट सिर्फ आठ किताबों में है। सिर्फ आठ किताबों में अगर आप इधर उधर ना भटक के उन्हीं आठ किताबों को अच्छे से रट लें या कोई आपको समझा दे, तो मैंने वही पैंसठ सत्तर क्लास में आपको एम लक्ष्मीकांत समझाया, ना समझ में आए तो कोई बात नहीं। अगला प्रश्न आ जाइए, ये भारत के संविधान के अनुसार केंद्र की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित है? प्रधानमंत्री में? नहीं, राष्ट्रपति में। अगला, राष्ट्रपति के विशेष अभिभाषण के संदर्भ में, याद रखिएगा ये एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है और बहुत अच्छी जगह पे 2021 पीसीएस का प्रश्न है। अब ऐसा नहीं कि ये सिर्फ पीसीएस, अब ये आर ओ आर ओ में आ सकता है, तो याद रखिएगा राष्ट्रपति लोकसभा के साधारण निर्वाचन के पश्चात पहले सत्र हर वर्ष के प्रथम सत्र के आरंभ में संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक को संबोधित करता है। बिल्कुल सही बात है, ठीक है। राष्ट्रपति अपने अभिभाषण में संसद को उसके आह्वानों के विषय में सूचित करता है, दोनों एकदम सही बात है। निम्न में से भारतीय संविधानों के अनुच्छेद में से किस एक के अंतर्गत राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह से काम करने के लिए बाध्य है? तो याद रखिए चौहत्तर ए, चौहत्तर ए के हिसाब से वो बाध्य है मंत्रिपरिषद के सलाह के आधार पर। भारत के राष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित विवादों का निर्णय कौन करता है? तो याद रखिएगा भारत का सर्वोच्च न्यायालय करता है। भारत के मतलब राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल के सदस्य रहते हैं कौन? याद रखिएगा कौन कौन सदस्य हैं? संसद के दोनों सदस्यों को ध्यान से इसमें सही उत्तर क्या है आपको देखना। संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, बिल्कुल सही।
राज्य विधानमंडलों के दोनों सदनों के, गलत, राज्य विधानमंडलों के दोनों सदन के नहीं, राज्यों की विधानसभा के, तो ये इसका दूसरा वाला गलत है। सभी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य, ये सही है। दिल्ली और पौंडीचेरी, ये वाला सही, तो इसका मतलब एक तीन चार, चौथा ऑप्शन डी। देखिए कितनी बार आया है। भारत के राष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है कैसे? ये एक निर्वाचन मंडल द्वारा, जिसमें कौन-कौन, संसद के दोनों सदन, राज्यों के विधानसभा के निर्वाचित सदस्य। अगला, निर्वाचित मनोनीत नहीं, याद रखिएगा। राष्ट्रपति का अध्यक्ष राष्ट्रपति प्रत्यक्ष निर्वाचन से चुना जाता है, ये बिल्कुल सही बात है। और एक निर्वाचन मंडल की व्यवस्था है जो, ये भी सही बात है। इसका मतलब दोनों सही हैं और दोनों एक दूसरे को सही रूप में स्पष्ट करते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ उनसठ, याद रखिएगा, जो कुछ अलग से अनुच्छेद दिया है, जैसे अनुच्छेद तीन सौ उनसठ, तो इसको आप अच्छे से रट लीजिए। तीन सौ उनसठ के अंतर्गत मूल अधिकारों के प्रवर्तन के लिए न्यायालय को करने के लिए अधिकारों को निलंबित, मतलब मूल अधिकारों को निलंबित किया जा सकता है। ये कहाँ पे लिखा है? आर्टिकल तीन सौ उनसठ की बात कर रहा है, ठीक है। आर्टिकल तीन सौ उनसठ के अधिकारों के अंत तहत, आर्टिकल 359 के तहत किसी इमरजेंसी के टाइम पे मूल अधिकारों को सस्पेंड किया जा सकता है। भारत का ये दो ऑप्शन दे रखा है। देखिए इसी टाइप के प्रश्न आजकल आ रहे हैं। अब आप कुछ अगर पॉलिटी में और पढ़ते हैं, आप सोचते हैं पॉलिटी में खूब पढ़ के जा रहा हूँ, मेरा सब सही होगा, नहीं सही होता, गलत हो जाता है। क्यों? क्योंकि पॉलिटी के प्रश्न इस प्रकार के आ रहे हैं। ये जब तक डीप नॉलेज नहीं होगा तब तक नहीं आएगा आपको, तो पढ़ना तो अच्छे से पड़ेगा ही, इसीलिए मैं आपको एम लक्ष्मीकांत पढ़ा रहा हूँ। पहला, भारत के राष्ट्रपति अप्रत्यक्ष रूप से चुना जाते हैं, बिल्कुल सही। सरकार के संसदीय स्वरूप में राज्यसभा केवल नाम मात्र का अध्यक्ष होता है। ये क्या है? राष्ट्राध्यक्ष केवल नाम मात्र का अध्यक्ष होता है, बिल्कुल सही है, और दोनों एक दूसरे की सही व्याख्या करना है। अब देखिए आपने एक बात गौर की, ये जो पहला लाइन है, भारत के राष्ट्रपति अप्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं, ये कितने प्रश्न में आ चुका? पाँच छः प्रश्न में आ चुका। और दूसरी लाइन इंडिविजुअली दो प्रश्न में आ चुकी है। इसका मतलब आप अगर तीस साल के प्रश्नों को पढ़ रहे हैं तो आप सही रास्ते पे जा रहे हैं, सब वहीं से आएगा। देखिए ये फिर देखिए, भारत का राष्ट्रपति सीधे नहीं चुना जाता, सेम प्रश्न कब आ गया? यूपी पीसीएस प्रीलिम्स 2006 का है। भारत का राष्ट्रपति सीधे नहीं चुना जाता, सही बात है। संविधान निर्माता संसदीय शासन की स्थापना करना चाहते थे, ये दोनों सही व्याख्या है और इसमें कहीं से कहीं तक कोई गलती नहीं। भारत के राष्ट्रपति संसद का अभिन्न अंग है, क्यों? क्योंकि वह दोनों सदन के संयुक्त बैठक करता है, इसलिए उसका अभिन्न अंग है, दो ये भी सही है। प्रत्येक निर्वाचन के बाद दोनों सदनों को संबोधित करता है, लोकसभा को भंग कर सकता है, ये सब सही है, तो चौथा ऑप्शन सही। भारत के राष्ट्रपति को इस आधार पर महाभियोग की प्रक्रिया उसके पद से हटाया जा सकता है। याद रखिए, संविधान के उल्लंघन पर राष्ट्रपति को संविधान के उल्लंघन पर महाभियोग लगाया जाता है और सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश को या न्यायाधीशों को कदाचार पर, ठीक है, मिसकंडक्ट या मिसबिहेव पर। भारत के राष्ट्रपति के कार्यावधि की समाप्ति से पूर्व भी हटाया जा सकता है, बिल्कुल महाभियोग के द्वारा हटा सकते हैं। अब इस टाइप के प्रश्नों को आप रटिएगा, आप ये मत देखिएगा कि पढ़ के आगे बढ़ जाएं, याद रखिएगा पूरे के पूरे पीडीएफ में इस प्रकार के प्रश्नों को रटिएगा क्योंकि ये बार बार रिपीट होते हैं। ये नहीं तो इनका एक ऑप्शन बार बार रिपीट होता है। जैसे राष्ट्रपति की तरह उपराष्ट्रपति का चुनाव भी अप्रत्यक्ष होता है, राज्यों की विधायिकाओं के सदस्य दोनों चुनाव में महत्वपूर्ण निभा भूमिका निभाते हैं। तो देखिए राष्ट्रपति की तरह उपराष्ट्रपति का चुनाव सीधे नहीं बल्कि परोक्ष रूप से सीधे नहीं बल्कि परोक्ष रूप से चुना जाता है। वो संसद के दोनों सदस्यों के निर्वाचक मंडल द्वारा चुना जाता है। संसद के दोनों सदन मिलकर चुनते हैं। अगला प्रश्न, भारत के राष्ट्रपति निम्न में से किसको अपना त्यागपत्र देते हैं? उपराष्ट्रपति को देते हैं। बता चुका अभी पिछली बार प्रश्न आया था, एक सौ तिरालीस के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति को जब सलाह की जरूरत होती है सुप्रीम कोर्ट सलाह देता है। याद रखिएगा, कितने न्याय, याद रखिएगा ये एक इंपॉर्टेंट प्रश्न है, UPPSC मेडिकल ऑफिसर एग्जाम में आया है, लेकिन ये इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि थोड़ा घुमा दिया। ये क्या है, आपको ये पता है कि आर्टिकल एक सौ तिरालीस के तहत भारत के राष्ट्रपति को सलाह चाहिए, तो सलाह किससे मांगेगा? इसी आर्टिकल के तहत सर्वोच्च न्यायालय से मांगेगा। सर्वोच्च न्यायालय की पांच, याद रखिए, पांच न्यायाधीशों की बेंच बैठ के सलाह देगी। पांच न्यायाधीशों की बेंच होनी चाहिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न हो सकता है ये आने वाले एग्जाम में, और ज़रूरी नहीं कि उनकी सलाह को वो राष्ट्रपति मान ले, मना भी कर सकता है। कौन सा राष्ट्रपति के चुनाव प्रकरण के लिए सही नहीं है? निर्वाचक मंडल के अपूर्ण होने पर राष्ट्रपति का चुनाव स्थगित किया जा सकता है, ये क्या है? सही नहीं है। अगला, राष्ट्रपति का चुनाव निम्न में से किसके द्वारा संचालित किया जाता है? भारत के निर्वाचन आयोग द्वारा। ठीक, अच्छा आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए राज्य निर्वाचन आयोग किसका चुनाव कंडक्ट कराता है। अगला प्रश्न आ जाइए, भारतीय राष्ट्रपति के विषय में किन निम्न कथन पर देखिए, उसे भारत का जन्म होना चाहिए, बिल्कुल पैंतीस वर्ष की उम्र पार कर लेनी चाहिए, उसे संसद का सदस्य गलत, उसे लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्यता होनी चाहिए। तो केवल उत्तर क्या सही है? भारत का जन्मा नागरिक होना चाहिए, उसे भारत का नागरिक होना चाहिए, भारत का जन्मा नहीं। ये अंतर याद रखिएगा, भारत में जन्म लिया हुआ नहीं, भारत का नागरिक होना चाहिए, ये नाइन है। ये देखिए यहीं पर कंफ्यूज हो जाता है, मैं खुद अभी एक मिनट के लिए कंफ्यूज हो गया। क्या लिखा है? भारत का जन्मा नागरिक होना चाहिए, गलत, भारत का नागरिक होना चाहिए। भारत में जन्म भले ना हो लेकिन वो भारत का क्या होना चाहिए? नागरिक होना चाहिए। बहुत ज़रूरी चीज़ है, याद रखिएगा। राष्ट्रपति के कार्यकाल का प्रारंभ माना जाता है शपथ ग्रहण के दिन से। अगला, भारत के राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में यदि उपराष्ट्रपति नहीं है तो कौन करेगा? भारत के प्रधान न्यायाधीश या CJI, chief justice of India. राष्ट्रपति का रिक्त स्थान लिया जाना चाहिए, याद रखिए कब से? छः माह के भीतर में अगर कोई रिक्त स्थान है तो उसको भर देना चाहिए। अगला दो कथन है, राष्ट्रपति राज्यपालों पर उनके किसी भी कार्य के लिए मुकदमा नहीं चलाया जा सकता, ये तो सही बात है बिल्कुल भी। राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है, राज्यपालों का संवैधानिक कृत्यों करने पर पदच्युत किया जा सकता है, ये दोनों है, लेकिन एक दोनों का एक्सप्लेनेशन सही नहीं है, दोनों अलग अलग बातों को सही दोनों चीज़ें हैं लेकिन दोनों का एक्सप्लेनेशन एक दूसरे के लिए सही नहीं है। मतलब ऐसे प्रश्नों में याद रखिए दोनों बातें सही हैं और एक दूसरे से रिलेटेड हैं, तभी आप ऐसा करेंगे कि दोनों एक दूसरे से संबंधित है, अदरवाइज अलग कर दीजिए। किसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की है? वित्त आयोग का अध्यक्ष, योजना आयोग का उपाध्यक्ष, संघ राज्य क्षेत्र का मुख्यमंत्री। याद रखिए वित्त आयोग के अध्यक्ष और संघ राज्य क्षेत्रों के मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति। संविधान के निम्न में से किस एक अनुच्छेद के तहत कार्यपालिका शक्ति राष्ट्रपति में निहित है? आर्टिकल तिरपन, बावन भारत का एक राष्ट्रपति होगा, तिरपन संघ के कार्यपालिका की शक्ति राष्ट्रपति में निहित होगी, तो आर्टिकल तिरपन। कौन सा भारतीय गणतंत्र का प्रमुख है? राष्ट्रपति। लोकसभा भंग हो जाए तो आकस्मिक निधि से धन निकाला जा सकता है, बिल्कुल राष्ट्रपति के आदेश द्वारा। लोकसभा राज्यसभा की संयुक्त बैठक राष्ट्रपति का, ये बहुत ज़रूरी है, मैंने बताया था पिछली क्लास में भी राष्ट्रपति संयुक्त बैठक करता है और संयुक्त, याद रखिएगा, संयुक्त बैठक किसके द्वारा आयोजित की जाती है? बुलाएगा राष्ट्रपति, लेकिन उसको लीड कौन करेगा, उसको चलाएगा कौन? लोकसभा अध्यक्ष। और आर्टिकल 108 के तहत याद रखिएगा, इसकी अध्यक्षता लोकसभा का अध्यक्ष करता है। किस अनुच्छेद के तहत? 118 के तहत। ये दो अनुच्छेद अलग हैं, याद रखिए। संयुक्त बैठक का प्रावधान आर्टिकल 108 कहता है, लेकिन लोकसभा का अध्यक्ष इसका अध्यक्षता करेगा, ये आर्टिकल 118 कहता है। अगला, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राष्ट्रपति किसी बिल पर अनुमति रोक ले, यह शक्ति आर्टिकल 111 कहता है। याद रखिएगा, जब कोई बिल राष्ट्रपति के द्वारा प्राप्त किया तो उसको रोकेगा या जो भी कर देगा, यह आर्टिकल 111 कहता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, इनको मत भूलिएगा क्योंकि वो चार बार आया है, इसलिए सर्किल किया है। अगला प्रश्न, विधि के प्रश्न पर भारतीय सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श लेने का अधिकार किसको? राष्ट्रपति को है। किस आर्टिकल के तहत? एक आर्टिकल के तहत। कितने लोगों की पीठ देती है सलाह? पांच लोगों की पीठ देती है। उनका परामर्श ना माने तो मत माने। निम्न में से किसके भौगोलिक क्षेत्र को अनुसूचित क्षेत्र घोषित करने का अधिकार है? राष्ट्रपति को। किसी भी इलाके को शेड्यूल्ड क्षेत्र करने, घोषित करने का अधिकार राष्ट्रपति को है। भारत के राष्ट्रपति की शक्तियों के बारे में क्या सही नहीं है? याद रखिए, भारत के राष्ट्रपति को सर्वोच्च न्यायालय का परामर्श स्वीकार कर लेना चाहिए, बिल्कुल गलत। भारत का राष्ट्रपति परामर्श लेगा किससे? सर्वोच्च न्यायालय के राष्ट्रपति, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश से, लेकिन मतलब उसकी परामर्श के लिए वो बाध्य नहीं है। मान लिया कि राष्ट्रपति को सलाह दे दी और राष्ट्रपति उसको मानना ज़रूरी है, नहीं मानना ज़रूरी नहीं है, चाहे तो मना भी कर सकता है, चाहे तो एक्सेप्ट भी कर सकता है। और वो आर्टिकल एक सौ तिरालीस, ठीक है। अगला आ जाइए, किसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति करते हैं? ये जितने भी जितने प्रश्न देख रखे हैं ये बहुत बार आ चुके हैं। निम्न में से किन की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं? ये देख लीजिए, महान्यायवादी की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं, कैग की नियुक्ति राज्य के राज्यपाल की, और ये सभी की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं। संघीय कार्यपालिका का मुखिया राष्ट्रपति है। राष्ट्रपति की शक्तियों की कोई सीमा नहीं है, ये कहाँ है? ये कहीं नहीं लिखा। हर भारत में हर चीज़ की शक्तियों की सीमा है। रक्षा बलों का सर्वोच्च अधिकार राष्ट्रपति में निहित है, सही बात है। प्रधान सेनापति की हैसियत से राष्ट्रपति की शक्तियां विधायी नियंत्रण से स्वतंत्र हैं, ये गलत बात है, विधायी नियंत्रण से स्वतंत्र नहीं है। संविधान असाधारण परिस्थितियों में राष्ट्रपति को राज्यपाल के कृत्यों का उपबंध कर सकता है, बिल्कुल कर सकता है। आर्टिकल 160 आकस्मिकताओं में राज्यपाल के कृत्यों का नियमन राष्ट्रपति कर सकता है। 165 महाधिवक्ता, 310 आर्टिकल, ये भी आपको जानना है। जैसे चार आर्टिकल देता है तो एक को पढ़ के मत छोड़ दीजिए, चारों को पढ़िए, चारों आ सकता है एग्जाम में अगली बार। जैसे 160 क्या है, आकस्मिकताओं में राज्यपाल के कृत्यों का निर्वहन कौन करेगा? राष्ट्रपति कर सकता है। अगला, अब आप सोचिए राष्ट्रपति थोड़े ना करेगा, प्रधानमंत्री राष्ट्रपति के द्वारा करवाता है। एक सौ बासठ क्या है, राज्य की कार्यपालिका शक्ति। एक सौ पैंसठ क्या है, याद रखिए संघ की कार्यपालिका शक्ति तिरपन, यहाँ पे एक सौ बासठ, एक सौ पैंसठ राज्य का महाधिवक्ता, तीन सौ दस संघ या राज्य की सेवा करने वाले व्यक्तियों की पदावधि। कौन संवैधानिक विशेषाधिकार राष्ट्रपति का नहीं है? वित्तीय बिल को पुनर्वापस नहीं कर सकता। याद रखिए राष्ट्रपति वित्तीय बिल को पुनर्विचार के लिए वापस नहीं कर सकता। मैं थोड़ा जल्दी जल्दी पढ़ा रहा हूँ क्योंकि इसका पीडीएफ आपके पास ऑलरेडी मौजूद है।
सिर्फ आप इसको बार-बार सुनेंगे ना तो आपको अपने याद ही याद हो जाएगा। ठीक, पीडीएफ अपनी आंखों के सामने प्रिंट करके रख लीजिए, मैं बोल रहा हूँ इसको सुनते जाइए, आपको रटता जाएगा। किसी चीज़ को पढ़ने से याद नहीं होता, लेकिन किसी चीज़ को लगातार सुनने से याद ज़रूर हो जाता है। मैं थोड़ा सा मोटा हूँ, पहले मैं बहुत स्मार्ट दिखता था, अभी मैं थोड़ा सा कम स्मार्ट दिखता हूँ, लेकिन स्मार्ट हूँ, तो आपको ख़राब नहीं लगेगा। चलिए सुनिए, वास्तविक और लोकप्रिय किस प्रकार के प्राधिकार भारत के राष्ट्रपति को प्राप्त हैं, ये बताइए। औपचारिक, ये बताइए, औपचारिक ही तो प्राप्त हैं, असली अधिकार किसको प्राप्त हैं? मोदी जी को। संवैधानिक और नाम मात्र के अधिकार प्राप्त हैं। राज्यसभा में बारह सदस्यों के मनोनयन से संबंधित सही कथन क्या है? इनको साहित्य समाज सेवा के क्षेत्र में विशेष ज्ञान अनुभव होना चाहिए, बिल्कुल सही। विज्ञान कला के क्षेत्र में अनुभव होना चाहिए, दोनों सही हैं, ये सारी बातें हैं। साहित्य कला, साहित्य विज्ञान कला और समाज सेवा, याद रखिएगा। अगला क्या है, भारत के राष्ट्रपति के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? तो याद रखिए, राष्ट्रपति अपने पद की अवधि समाप्त हो जाने पर तब तक बना रहता, राष्ट्रपति के पदावधि समाप्त हो गई तो वो तब तक बना रहेगा जब तक अगला अधिकारी सेम डे में पोजीशन को ले ना ले, क्योंकि कार्यांतर नहीं होना चाहिए, मतलब दोनों के बीच में गैपिंग नहीं होनी चाहिए। पहला रिजाइन करे और अगला ज्वाइन करे, तुरंत साइमल्टेनियस होना चाहिए ताकि राजांतर ना हो। राष्ट्रपति संसद का संयुक्त अधिवेशन बुलाता है, बिल्कुल याद रखिएगा, फिर मैं बता रहा हूँ, राष्ट्रपति संयुक्त अधिवेशन बुलाता है आर्टिकल 108 के तहत, लेकिन उस संयुक्त अधिवेशन का अध्यक्षता करता है लोकसभा का अध्यक्ष आर्टिकल 118 के तहत। भारत के राष्ट्रपति के विशेषाधिकार शक्ति का स्वरूप है ये जितने भी निषेधाधिकार, पॉकेट वीटो, निलंबनकारी वीटो, मैंने आपको इसको बहुत बढ़िया तरीके से पढ़ा रखा है। भारतीय राष्ट्रपति के विशेषाधिकार या कितने वीटो उपलब्ध हैं ये सब पढ़ा रखा है, इसलिए प्लीज़ उनको जरूर देख लीजिएगा। लोकसभा का विघटन कौन करता है? राष्ट्रपति करेगा। भारत अध्यादेश किसके तहत? आर्टिकल याद रखिए 1935 से क्या है, राष्ट्रपति का अध्यादेश निर्गत करने की शक्ति 1935, भारतीय शासन अधिनियम 1935 से वो है। भारत द्वारा घोषित अध्यादेशों की अधिकतम अवधि छः हो, कितना हो सकती है? साढ़े सात महीना। याद रखिए छः माह के बाद फिर क्या है, केवल छः मास, फिर क्या होता है, फिर अगर ना हो तो ये देखिए यहाँ ध्यान से देख लीजिए, बयालीस दिन, साढ़े सात माह, याद रखिए बयालीस दिन का मतलब साढ़े सात माह, इतना याद रखिएगा। राष्ट्रपति के अध्यादेश की अवधि छः माह और उसके बाद अगर फिर नहीं शुरू होता है साढ़े सात, साढ़े सात महीना। क्षमादान की शक्ति बहत्तर एक सौ इकसठ, याद रखिए क्षमादान की शक्ति बहत्तर एक सौ इकसठ, बहत्तर राष्ट्रपति, एक सौ इकसठ राज्यपाल। यहाँ लिखा नहीं है लेकिन आपको पता होना चाहिए। राष्ट्रपाल, ये एक प्रश्न देखिए, ये कौन सी शक्ति है जो राष्ट्रपति के पास है लेकिन राज्यपाल के पास नहीं है? सैन्य शक्तियां नहीं हैं, सैन्य शक्तियां राष्ट्र राज्यपाल के पास नहीं है, सिर्फ राष्ट्रपति के पास हैं। ये क्या है? प्रारंभ से राष्ट्रपति के, अब ये भी प्रश्न देखिए 2009 में आया है, बड़ा ज़रूरी है, इसलिए आपको सही तरीका पता होना चाहिए। राजेंद्र प्रसाद, फिर कौन बने राष्ट्रपति? राधाकृष्णन, फिर जाकिर हुसैन, फिर वीवी गिरी। सीक्वेंस तो पता होना ही चाहिए। किसने कहा कि राष्ट्रपति आपातकालीन अधिकार संविधान के साथ धोखा है, मतलब राष्ट्रपति को जो आपातकाल में अधिकार प्राप्त होते हैं वो संविधान के साथ धोखा है। ये किसने कहा? तो ये नंबियार जी ने कहा। भारत के राष्ट्रपति, इस टाइप के प्रश्न भी बहुत आते हैं, देखिए दो बार आए हैं, इसलिए देखिए हर टाइप के प्रश्न जो बार बार आ सकते हैं आपको अपने आप लग जाएंगे कि यार इस टाइप के जो कथन है ये पूछ लेता है। अगला, भारत के राष्ट्रपति से संबंधित निम्न कथनों में से कौन सही नहीं है? दोनों सदनों की चर्चा में राष्ट्रपति थोड़ा ना भाग लेता है, राष्ट्रपति आहूत करता है, वह राष्ट्र का प्रतिनिधित्व करता है परंतु राष्ट्र का नेतृत्व नहीं करता। उनमें किस प्रकार की लागू होती है? राष्ट्रपति है, राष्ट्रपति नाम मात्र का शासक है, वो खड़ा तो है सबसे आगे लेकिन असली शक्ति उसके पास नहीं है। भारत में से किस मुख्य न्यायाधीश ने राष्ट्रपति के रूप में काम किया है? तो याद रखिएगा एम हिदायतुल्ला, ये अभी पीसीएस में आ चुका है कुछ दिन, मतलब एक दो साल पहले। क्या किस मुख्य न्यायाधीश ने राष्ट्रपति के रूप में काम किया? तो वो एम हिदायतुल्ला थे। भारत का राष्ट्रपति ब्रिटिश राजा से अलग है, ये कथन है। अगला कथन है भारत के राष्ट्रपति का पद अमेरिका के राष्ट्रपति से नहीं, अरे नहीं भैया, भारत का राष्ट्रपति ब्रिटिश राजा से अलग है, ये भी सही है, लेकिन भारत का राष्ट्रपति अमेरिका के राष्ट्रपति से नहीं मिलता, ये भी सही है, मतलब ये गलत है। देखो भारत के राष्ट्रपति का पद अमेरिका के राष्ट्रपति से मिलता है, नहीं मिलता भैया, इसका ये गलत है, ये सही है, मतलब ए सही है, आर गलत है। अगला आ जाए, कौन सा राष्ट्रपति होने से पहले भारत का उपराष्ट्रपति पर आसीन नहीं रहा? नीलम संजीव रेड्डी। कितनी बार आ गया प्रश्न? दो बार, इसलिए ये प्रश्न इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल इंपॉर्टेंट है, रट डालिएगा फिर आ जाएगा। किस राष्ट्रपति ने लगातार दो अवधि पूरी की? याद रखिएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी ने पूरी की। ठीक है, अगला, भारत का राष्ट्रपति चुने जाने वाले पहले गैर कांग्रेसी उम्मीदवार कौन थे? वी वी गिरी। ये इस टाइप के प्रश्न आपको रटे रहने चाहिए क्योंकि मोदी गवर्नमेंट इस टाइप के प्रश्न जरूर पूछती है। कौन राष्ट्रपति थे जो गैर कांग्रेसी थे? तो वी वी गिरी थे। अगला आ जाइए, भारत में से राष्ट्रपति की नियुक्ति कौन नहीं करता? उपराष्ट्रपति नहीं करता। अब जरा सा ये देखिए सन लोगों का है। फखरुद्दीन अली अहमद 1974 से 77 तक रहे, नीलम संजीव रेड्डी 77 से 82 तक रहे। वीवी गिरी कौन थे? गैर कांग्रेसी थे, ये आप याद रखिएगा। भारत के कैग के संघ लेखा संबंधित प्रतिवेदनों को किसके द्वारा किसको प्रस्तुत किया जाता है? तो याद रखिए भारत के राष्ट्रपति के सामने। कैग अपनी रिपोर्ट किसको देता है? किसके, याद रखिएगा ये कैग अपनी रिपोर्ट को राष्ट्रपति के सम्मुख रखेगा, वो उनके संसद के समक्ष रखवाएगा। मतलब ध्यान से सुनिए, कैग अपनी रिपोर्ट राष्ट्रपति को देगा और राष्ट्रपति रखवाएगा संसद के सदन के सामने। भारत का भाषण, राष्ट्रपति के भाषण कौन तैयार करता है? पीएम और उसके मंत्रिमंडल तैयार करते हैं। अगला, कौन सा कथन सही नहीं है? इस टाइप के प्रश्न भी आप जानिए, मतलब दो तीन टाइप के कैटेगरी है। एक तो सिंगल ऑप्शन वाला सही हो सकता है, दूसरा कौन सा सही नहीं है, तीसरा क्या होगा मल्टीपल ऑप्शन आता है, और चौथा क्या आता है दो सेंटेंस देगा और उन दोनों अधिकतर याद रखिए ऐसे यूपी पीसीएस में इस समय तीस तीस प्रश्न आ रहे हैं। कितने प्रश्न? तीस प्रश्न लगातार आ रहे हैं पिछले तीन साल से। कैसे प्रश्न?
दो ऑप्शन दिया, केवल एक सही, ए बी सही, मतलब केवल ए सही, केवल बी सही, ए बी सही या कोई नहीं सही। ये प्रश्न तीस आते हैं। इस टाइप के प्रश्नों को तब आप सही कर पाएंगे जब आपको बेसिक नॉलेज होगी। अगला, ये प्रश्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो याद रखिए भारत संसद राष्ट्रपति संसद का भाग नहीं है, गलत है, राष्ट्रपति संसद का भाग है। अब ये आर्टिकल को याद रख लीजिए, आर्टिकल चौवन भारत राष्ट्रपति का निर्वाचन, पचपन राष्ट्रपति के निर्वाचन का तरीका, साठ क्या है शपथ, एक सौ तेईस क्या है राष्ट्रपति के प्रख्यापित अध्यादेश करने की, एक सौ तेईस दो सौ बारह दोनों याद रखिएगा, आर्टिकल इकसठ महाभियोग। अगला आ जाइए, किसकी नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा नहीं की जाती? तो लोकसभा अध्यक्ष की नियुक्ति भारत का राष्ट्रपति नहीं। ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। लोकसभा अध्यक्ष की नियुक्ति भारत का राष्ट्रपति नहीं करता। उन्नीस सौ पचहत्तर में राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा के समय भारत के राष्ट्रपति कौन थे? फखरुद्दीन अली अहमद। ये एक बहुत ज़रूरी मोस्ट इंपॉर्टेंट, इसीलिए यहाँ पे लिखा भी हुआ है क्या उन्नीस सौ पचहत्तर में भारत का राष्ट्रपति कौन था जब इमरजेंसी लगी? तो फखरुद्दीन अली अहमद थे। कौन संसद का सदस्य होते हुए भी उस सदस्य की, कौन संसद का सदस्य हो सदस्य हुए बिना उस सदस्य की अध्यक्षता करता है? भारत का उपराष्ट्रपति करता है भैया, भारत का उपराष्ट्रपति। निम्न में से कौन सदन का सदस्य हुए बिना इसके अध्यक्ष के रूप में कार्य कर सकता है? भारत का उपराष्ट्रपति। याद रखिए, आपको पता है भारत का उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है, वो राज्यसभा का हिस्सा नहीं होता। ठीक है, राज्यसभा की आयु है छः साल, लेकिन उपराष्ट्रपति रहता है पाँच साल। ठीक है, भारत के उपराष्ट्रपति को हटाने का प्रस्ताव रखा गया है क्या संसद के संयुक्त अधिवेशन में? ठीक, संयुक्त अधिवेशन में रखा जाता है। गलत, पहली बात ये देखिए, भारत के उपराष्ट्रपति को हटाने का प्रस्ताव राज्यसभा में रखा जाएगा। राज्यसभा ऐसे संकल्प से पद हटाए जाने के, अरे फिर देखिए, संकल्प को प्रस्तावित करने के चौदह दिन पहले सूचना आवश्यक है, उतना त्यागपत्र राष्ट्रपति को दे सकता है उपराष्ट्रपति अपनी पाँच साल की, ये सब मैं आपको बता चुका। ठीक, अगला आ जाइए, कौन भारत के उपराष्ट्रपति का निर्वाचन करता है? निर्वाचन संसद के दोनों सदस्य, ये आपको राज्यसभा और लोकसभा के सदस्य होगा। ठीक है, अगला प्रश्न, कुछ चीज़ें गड़बड़ रहती हैं और क्यों गड़बड़ रहती है? क्योंकि लोकसभा आयोग उनको गलती समझ के मान लेता है। कैसे सदस्यों को, कैसे सदस्यों को राष्ट्रपति के निर्वाचन में मताधिकार नहीं है, किंतु उपराष्ट्रपति के निर्वाचन में मताधिकार है? राज्यसभा के मनो, ये आपको पता होना चाहिए, राष्ट्रपति के निर्वाचन में सिर्फ लोकसभा एवं राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य होते हैं, लेकिन उपराष्ट्रपति के में निर्वाचित और मनोनीत सदस्य दोनों हो जाते हैं। दूसरे ये दो, फिर देखिए यही मैंने कहा ना, दो लाइन दे देगा, दो ऑप्शन दे देगा, केवल एक सही, दो सही, दोनों सही, ये दोनों का एक्सप्लेनेशन है कि नहीं। ये कोई व्यक्ति उपराष्ट्रपति निर्वाचन होने का पात्र तब होगा जब वह राज्यसभा का सदस्य होने के लिए अर्हित है। उपराष्ट्रपति राज्यसभा का पदेन सभापति होता है। ठीक है, दोनों सही है और दोनों एक दूसरे का वो है। ये आपको थोड़ा सा पढ़ लेना चाहिए। भारत का नागरिक हो, फिर मैंने बोला भारत का जन्मा नागरिक नहीं, भारत का नागरिक हो, पैंतीस साल की उम्र पार कर लिया हो, जैसे राष्ट्रपति लोकसभा का सदस्य चुनने लायक हो, वैसे ही ये राज्यसभा का सदस्य चुनने लायक हो। उपराष्ट्रपति के निर्वाचन से संबंधित विवाद को कौन तय करेगा? सर्वोच्च न्यायालय तय करेगा। अगला प्रश्न आ जाइए, उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसको देगा? उल्टा राष्ट्रपति को देगा, और किसको देगा? भारत का राष्ट्रपति भारत का भारत का उपराष्ट्रपति द्वितीय उच्चतम प्रतिष्ठित पदाधिकारी है, बिल्कुल सही बात है, इसमें कोई दो राय नहीं कि उपराष्ट्रपति के पास अपने पद से जुड़ा कोई औपचारिक कार्य नहीं है, वो तब काम करेगा राष्ट्रपति ना काम कर रहा हो। राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में उसका काम करता है, यही सही है। राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है और राष्ट्रपति त्यागपत्र देता है, राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है, जब राष्ट्रपति त्यागपत्र दे दे या मर जाए तो उसकी जगह ये काम करता है। अगला, कहीं बाहर चला जाए तो भी याद रखिए, कौन सा निम्न में से कौन भारत के उपराष्ट्रपति नहीं थे? नीलम संजीव रेड्डी भारत के राष्ट्रपति। भारत का कौन पहला उपराष्ट्रपति कौन था? सर्वपल्ली राधाकृष्णन। ये आपको रट लेना चाहिए। भारत के उपराष्ट्रपति कौन नहीं थे? फखरुद्दीन अली अहमद। मैंने बोला कि फखरुद्दीन अली अहमद साहब जो थे वो इमरजेंसी के टाइम में भारत के राष्ट्रपति थे, सॉरी इमरजेंसी के टाइम पे भारत के क्या थे? राष्ट्रपति थे। लोकसभा में शून्यकाल क्या होता है ये मैं आपको भी पहले भी बता चुका, फिर से आप जान लीजिए। एक घंटे का टाइम होता है, बारह बजे से एक बजे तक का टाइम 1960 में इसको लाया गया। कोई विधेयक धन विधेयक नहीं है कि नहीं, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। कोई विधेयक धन विधेयक है कि नहीं, ये कौन डिसाइड करेगा? लोकसभा का अध्यक्ष डिसाइड करेगा। अध्यक्ष या उपाध्यक्ष की उपस्थिति में अध्यक्षता कौन करेगा? अध्यक्ष द्वारा दस सदस्यीय पैनल का एक सदस्य। मैंने बोला था ना दोनों के पैनल होते हैं लोकसभा राज्यसभा में, ये मैंने आपको पढ़ाया बहुत अच्छे से, देख लीजिएगा। अगला, इन पे धन विधेयक राज्यसभा में प्रस्तुत नहीं किया जा सकता, बिल्कुल नहीं किया जा सकता। धन विधेयक सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में प्रस्तुत किया जा सकता है। राज्यसभा धन, ये गलत है, है ना, धन विधेयक राज्यसभा में प्रस्तुत नहीं किया जा सकता, ये सही ऑप्शन है, सॉरी ये सही ऑप्शन है। अगला क्या है, राज्यसभा धन विधेयक अस्वीकृत कर सकती है, नहीं कर सकती, बिल्कुल नहीं कर सकती, ठीक। तो ऑप्शन एक और तीन सही है। तीसरा क्या है, राज्यसभा को धन विधेयक लोकसभा को चौदह दिन के अंदर वापस करना पड़ता है, ये सही बात है। राज्यसभा लोकसभा में धन विधेयक पर मतभेद होने की स्थिति में मतभेद होने संयुक्त बैठक नहीं, याद रखिए धन विधेयक के केस में कभी संयुक्त बैठक हो ही नहीं सकती। धन विधेयक का आर्टिकल है 110। अगला आ जाइए, सबसे ज़रूरी प्रश्न, इससे संबंधित प्रश्न आ जाते हैं। निम्न में से प्रत्येक राज्य में लोकसभा की सीटों की संख्या, उत्तर प्रदेश में 80 सीट है, ये याद रखिएगा, ये अक्सर आ जाता है। और हाल में आमतौर पे याद रखिए, लोक सेवा आयोग हाल में हुए राज्यों में चुनावों से संबंधित चीज़ें पूछता है। तो जैसे क्या है, उत्तर प्रदेश में चुनाव हुआ है तो पूछेगा, उत्तर प्रदेश में लोकसभा की सीटें कितनी हैं, 80, महाराष्ट्र में 48 है, आंध्र प्रदेश में 25 है, तेलंगाना में 17, पश्चिम बंगाल में 42 है। आपको सीक्वेंस जरूर रटा रहना चाहिए। जैसे उत्तर प्रदेश में कितनी है, 80 सीटें हैं, पश्चिम बंगाल में कितनी सीटें हैं, 42 सीटें हैं, बिहार में 40 सीटें हैं, महाराष्ट्र में 48 सीटें हैं। ऐसे ही छोटे छोटे छुटपुट जो भी हैं उन सब में एक एक है, याद रखिएगा। देख रहे हैं ना सब कुछ। जम्मू कश्मीर में 5, ये पहले का था, जम्मू कश्मीर का पहले का प्रश्न है, तो ये आप याद रखिएगा। राज्यसभा और लोकसभा की संयुक्त बैठक कब हुई, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट है। लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक कब हुई थी?
दहेज उन्मूलन विधेयक से संबंध में। याद रखिएगा, सबसे पहली और सबसे ज़रूरी बात, संयुक्त बैठक पहली बार कब हुई थी? दहेज उन्मूलन के संबंध में। दूसरी बार बैंक सेवा आयोग के संबंध में और तीसरी बार आतंकवाद निवारण में। मतलब तीन बार संयुक्त बैठक हो चुकी है आर्टिकल 108 के तहत। ये आपको रट लेना चाहिए। कितनी बार बैठक हो चुकी है संयुक्त बैठक? तीन बार। ठीक 108 के तहत। अच्छा देखिए, इतनी बार ये प्रश्न आया है तभी 2023 में प्रश्न आया, ऐसे ही नहीं आया। कम से कम 10 बार मैंने इसका नाम सुन लिया, इसलिए ये 2023 के प्रीलिम्स में आ गया। संविधान के 108 द्वारा अनुच्छेद द्वारा लोकसभा राज्यसभा के संयुक्त बैठक का अनुमोदन किया गया है। बिल्कुल सही, लोकसभा राज्यसभा की संयुक्त बैठक 1961 में हुई थी, बिल्कुल सही। उस समय दहेज की बात चल रही थी, दहेज प्रतिषेध अधिनियम, दोनों चीज़ें सही थी। लोकसभा सचिवालय किसके प्रत्यक्ष पर्यवेक्षण के अंतर्गत आता है? लोकसभा के अध्यक्ष के। संसद के दो सत्रों में कितने का अंतर नहीं हो सकता? छः महीने से ज़्यादा का अंतर नहीं हो सकता, आर्टिकल पचासी के तहत। सही सुमेलित करिए। ये क्या है? सातवीं लोकसभा का चुनाव वर्ष 1980, ये अब शायद ना, अरे बाप रे, देखिए 2022 प्रीलिम्स में आया है। तेरहवीं लोकसभा का जो है, याद रखिए तेरहवीं लोकसभा का है 1999 में। ठीक है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए इस समय कौन सी नंबर की लोकसभा चल रही है। ठीक है, ये सीटों से संबंधित प्रश्न देखिए फिर आ गया 2021 का है। ये क्या है? कौन? पश्चिम बंगाल में बयालीस सीट हैं, बिल्कुल सही है। तमिलनाडु में कहाँ कितनी सीटें हैं? तमिलनाडु में उनतालीस सीट हैं, गुजरात में छब्बीस सीट हैं। तो सीटों के बारे में याद रखिए, अभी से जब मैं पढ़ा रहा हूँ तो आपको क्या कर लेना चाहिए, कॉपी लेना चाहिए और उसमें जो जो चीज़ें मैं इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ अलग से नोट जरूर करते जाइए। कुछ इंपॉर्टेंट प्रश्न देखें, नोट करते जाइए। एक जगह जरूर नोट कर लीजिए कि लोकसभा की सीटों का बंटवारा और राज्यसभा की सीटें कितनी हैं अलग अलग राज्यों में। प्रथम लोकसभा के अध्यक्ष कौन थे? जीसी मावलंकर साहब थे। धन विधेयक कौन सा अधिकार लोकसभा के पास है? धन विधेयक को पेश करना लोकसभा के पास है। आपातकाल का अनुसमर्थन करना ये नहीं। मंत्रिपरिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव को याद रखिए, अविश्वास प्रस्ताव मंत्रिपरिषद के विरुद्ध सिर्फ लोकसभा में आ सकता है, तो आप एक और तीन सही है। अगला प्रश्न, कौन सी शक्तियां केवल लोकसभा के पास हैं? ये देखिए सेम प्रश्न दोबारा, सेम प्रश्न दोबारा, आपको समझना चाहिए कि इस टाइप के प्रश्न बार बार आ जाते हैं और फिर आएंगे। कौन से भारतीय राष्ट्रपति लोकसभा के अध्यक्ष भी रहे? तो नीलम संजीव रेड्डी, ये सब कुछ थे। ठीक है। कौन विधेयक राज्यसभा में पहली बार प्रस्तावित नहीं किया जा सकता है? धन विधेयक कहाँ पे भेजा जा सकता है? सिर्फ लोकसभा में पहले भेजा जा सकता है। धन विधेयक कहाँ पे जाता है? लोकसभा में। वित्त विधेयक को प्रस्तुत करने के विषय में कौन सा कथन सही है? यह लोकसभा में प्रस्तुत किया जाता है। विधेयक भारत के, धन विधेयक भारत के संविधान के 110 के तहत है धन विधेयक। ठीक, लोकसभा में आंग्ल भारतीय समुदाय के लिए कितनी सीटें आरक्षित हैं? याद रखिएगा दो सीटें, सॉरी इस समय शून्य सीटें आरक्षित है। पहले दो सीटें थी, अब हटा दी गई। 104वें संविधान संशोधन द्वारा इसको हटा दिया गया। इसका मतलब ये लेटेस्ट डेटा है, ये आपको एकदम रट लेना चाहिए। आर्टिकल एक तीन सौ इकतीस के तहत एंग्लो इंडियन की दो सीटें थी जो खत्म कर दी गई 104वें संविधान संशोधन के द्वारा।
लोकसभा के निर्वाचित सदस्यों की संख्या कुल कितनी है? 550। ये सबसे रिसेंट डेटा है। इस समय लोकसभा के मैक्सिमम संख्या कितनी हो सकती है? पाँच सौ बावन नहीं, 550। क्यों? क्योंकि दो एंग्लो बंगाली, एंग्लो इंडियन वाली सीटें हट गई हैं 104वां संविधान संशोधन 2019 के तहत। भारत का प्रधानमंत्री किसके लिए उत्तरदायी है? लोकसभा के लिए। ठीक, मंत्रिपरिषद किसके लिए सामूहिक रूप से उत्तरदायी है? याद रखिए मंत्रिपरिषद लोकसभा के लिए उत्तरदायी है। किस पर गतिरोध दूर करने के लिए संयुक्त बैठक हो सकती है? सामान्य विधेयकों पर। धन विधेयक पर कभी संयुक्त बैठक नहीं होती, संयुक्त संविधान संशोधन पर कभी संयुक्त नहीं हो सकती, विनियोग विधेयक पर नहीं हो सकती। कौन संसद के दोनों सत्रों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता करेगा? फिर वही प्रश्न, लोकसभा का अध्यक्ष करेगा, आर्टिकल 108 के तहत करेगा। अब इस पर चरस करने की जरूरत नहीं है। ये प्रश्न देखिए, इस टाइप के प्रश्नों को मेरी बात फिर से अगर आप इस वीडियो को यहाँ तक देख पाए हैं तो याद रखिएगा, वो प्रश्न जहाँ पे दो ऑप्शन दिए हों या जहाँ पे तीन ऑप्शन दिए हों, इन प्रश्नों को अलग से मार्क करके नोट करिएगा और रिवाइज करते समय इन पे ज़रूर ध्यान दीजिएगा। क्यों? क्योंकि यही प्रश्न घुमा फिरा के आते हैं, यही प्रश्न आते हैं, इन्हीं की लाइन बाई लाइन आ जाती है। देखिए अभी हो सकता है इसके एक लाइन आ जाए, हो सकता है तीनों लाइन वैसी की वैसी आ जाए। ये क्या प्रश्न है? जब लोकसभा भंग होती है तो राज्यसभा में लंबित विधेयक जिसे लोकसभा ने पारित नहीं किया हो लैप्स हो जाता है। सही बात है, इसमें कोई बुरी बात नहीं। इसमें क्या है, सही उत्तर देखना है। सॉरी, राज्यसभा में लंबित विधेयक जिसे लोकसभा ने पारित ना किया हो लैप्स हो जाता है। नहीं, राज्यसभा से अगर पास है, लोकसभा भंग हुई है ना, तो राज्यसभा से कोई पास है तो वो क्यों भंग होगा? इसका मतलब सही उत्तर का चयन करिए। लोकसभा में लंबित विधेयक लैप्स हो, कोई भी विधेयक जो लोकसभा में लंबित है वो लैप्स हो जाता है। दोनों सदनों द्वारा पारित विधेयक अगर पारित होकर राष्ट्रपति के पास चला गया तो वो लैप्स नहीं होता। बिल्कुल सही, आ, इसका दो और तीन ऑप्शन सही है। ठीक, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि शून्यकाल जैसा कुछ भी नहीं होता। किस अध्यक्ष का यह काम है? सुमित्रा महाजन ने कहा है। ये एक इम्पॉर्टेंट है। लोकसभा की अध्यक्षा सुमित्रा महाजन ने कहा कि <laughs> शून्यकाल जैसा कुछ नहीं होता, हटा दो या जो भी बात हो। ये किसने कहा? सुमित्रा महाजन ने। केंद्र शासित सदस्यों का सर्वाधिक प्रतिनिधित्व कितना हो सकता है? 20 हो सकता है। किसमें? लोकसभा में। अगला प्रश्न यहाँ देख लीजिए, लोकसभा के निर्वाचन के लिए कौन सा कथन सही नहीं है? निर्वाचन के लिए मतदाताओं की सूची को राष्ट्रपति के नियंत्रण में तैयार किया जाता नहीं, ये बिल्कुल गलत बात है। लोकसभा के बारे में क्या सही नहीं है? ये सब प्रश्न बहुत आने लगे हैं आजकल, इसलिए याद रखिएगा। देखिए देखिए ये वाला प्रश्न गड़बड़ है। एक और, लोकसभा की बैठक समाप्त की जा सकती है सभी स्थगन द्वारा भी, सत्रावसान द्वारा भी, विघटन द्वारा भी। ठीक, इन सब का याद रखिए, एक एक वर्ड की मीनिंग मैंने संसद को पढ़ाते समय पंद्रह वीडियो सिर्फ संसद पे बनाए हैं, एक एक छोटे से छोटा टॉपिक उठा के, कोई भी टॉपिक छोड़ा नहीं है, इसलिए कृपया आप संसद की वीडियो जरूर देखिएगा। मैं इसलिए नहीं कह रहा हूँ कि आप मेरी वीडियो देखिए, मत देखिए, मत देखिए, जो करना हो करिए, ठीक है। बट आप देखना चाहें तो देख सकते हैं, क्योंकि मैंने हर एक टॉपिक पे, चूँकि मैं यहाँ एक्सप्लेन नहीं कर सकता हूँ, इस वजह से मैं ऐसा बोल रहा हूँ। कौन लोकसभा के सत्र का अवमान अवसान करने के लिए प्राधिकृत है? राष्ट्रपति, ठीक है। धन विधेयक के संदर्भ में विचार करें, याद रखिए राज्यसभा इसे संशोधन की सिफारिश कर सकती, कर कुछ नहीं सकती, ठीक है। इसका आरंभ लोकसभा से होता है, यही सही है, ठीक। अगला आ जाइए, ये थोड़ा सा धुंधला है, ठीक। निम्न में से किस राज्य से लोकसभा के दो सदस्य निर्वाचित किए जाते हैं? तो याद रखिए त्रिपुरा से। एक और चीज़, अच्छा यहाँ पे थोड़ा बहुत धुंधला है लेकिन फिर भी मैं पढ़ देता हूँ। लोकसभा में किस विधेयक पर आम बहस, लोकसभा में किसी विधेयक पर आम बहस किस स्तर पर होती है? द्वितीय वाचन में। पहले वाचन में और तीसरे वाचन में कुछ नहीं होता, सारी बहस द्वितीय वाचन में होती है और मैंने पढ़ाया है आपको ये चीज़, ठीक। लोकसभा में अनुसूचित जातियों के लिए सर्वाधिक आरक्षित सीटें मध्य प्रदेश में, ये भी इंपॉर्टेंट है। किस राज्य का लोकसभा राज्यसभा में प्रतिनिधित्व सर्वाधिक है, ये प्रश्न आ सकता है, यूपी ही है अपना, ठीक है। अब ये प्रश्न देखिए पाँच सौ तिरानवे, लोकसभा अध्यक्ष को उसके कार्यकाल की समाप्ति से पहले हटाया जा सकता है यदि लोकसभा इस आवश्यक का प्रस्ताव पारित करे। लोकसभा अध्यक्ष अपने कास्टिंग वोट का प्रयोग कब कर सकता है? जब बराबरी का हो जाए, दोनों पक्षों में बराबरी हो जाए तब वो एक वोट कर देगा उसको। कास्टिंग वोट का मतलब भाई जब इधर का पचास लोगों ने कहा हाँ, पचास लोगों ने कहा ना, अब क्या करेगा लोकसभा अध्यक्ष उस पर कह देगा हाँ, तो उसका मतलब इक्यावन हो गए वोट हाँ में, इसको बोलते हैं कास्टिंग द वोट, जो वो कर देगा वही सही हो जाएगा, ठीक है। ये कब? बराबर होने की अवस्था में। लोकसभा का स्पीकर किसे संबोधित करके अपना त्यागपत्र देता है? तो लोकसभा के डिप्टी स्पीकर को, जैसे राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति को वैसे ही स्पीकर डिप्टी स्पीकर को, ठीक। लोकसभा के अध्यक्षों के कर्तव्य, ये सब मैं आपको पढ़ा चुका हूँ, फिर भी बहुत जानना जरूरी नहीं, इंपॉर्टेंट प्रश्न मैं आपको बता रहा हूँ। लोकसभा के महासचिव की नियुक्ति की जाती है, स्पीकर करता है, ठीक। कौन सा प्रथम जनजाति लोकसभा अध्यक्ष थे? पी ए संगमा, ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, 2015 पीसीएस में आया है। जनजातीय पहले लोकसभा अध्यक्ष, वो भी जनजातीय, पी ए संगमा। पहले स्पीकर जिसके खिलाफ लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव लाया गया, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट, जीसी मालवंकर, जिनके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया गया वो क्या है? मालवंकर साहब, हुकुम सिंह और बलराम जाखड़, ये तीनों नाम याद रखिएगा। लोकसभा की पहली महिला अध्यक्ष कौन है? मीरा कुमार जी। ये 2023 पीसीएस का प्रश्न है। किसका है? 2023 पीसीएस का प्रश्न। देख लीजिए कौन कहता है कि नए प्रश्न आते हैं, सिर्फ 30 साल के प्रश्न आते हैं। मैं आपको 100 बार रट रहा हूँ और आप में से कुछ गधे फिर भी नहीं समझेंगे, ये मुझे पता है, क्योंकि वो गधे हैं, उन्हें अस्सी हज़ार बर्बाद करने में मज़ा आता है, ये फ्री की चीज़ें उन लोगों को देखने में मज़ा नहीं आता। उनको लगता है कि भैया सौ रुपये मानस सर ले लेंगे तो मेरी जान ले ली उन्होंने, और मानस सर नहीं ले रहे हैं चूँकि वो एप्लीकेशन रन करने का कॉस्ट है, उसमें मैं भी कुछ नहीं कर सकता, ये फ्री है, ये चीज़ मैं आपको सेम चीज़ फ्री में भी दे रहा हूँ, ठीक। अगला यहाँ देख लीजिए, किन परिस्थितियों में भारत का राष्ट्रपति लोकसभा में आंग्ल भारतीय दो, अब ये नहीं होता भैया, ये सब खत्म हो गया है, ठीक है। कौन सा एक कथन लोकसभा के अध्यक्ष के बारे में सही नहीं है, ये भी आपको पढ़ते समय जरूर पढ़ना होगा, क्या लिखा है, सही है या सही नहीं है। सत्रावसान के बाद सदन बुलाने की शक्ति है। अगला, कौन एक लोकसभा के कार्यों से संबंधित गलत चीज़ है? सॉलिसिटर जनरल की नियुक्ति, याद रखिएगा। आर्टिकल छिहत्तर एक, महान्यायवादी की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है और यहाँ लोकसभा लोकसभा कोई नहीं, यहाँ सब फर्जी चीज़ें हैं। लोकसभा का स्पीकर अपना पद कब छोड़ देता है? नवीन तब छोड़ेगा जब अगली नई लोकसभा निर्वाचित हो जाएगी और उसके पहली बैठक से ठीक पहले। स्पीकर किसे शपथ ग्रहण, किससे शपथ ग्रहण करता है? राष्ट्रपति से, याद रखिएगा। लोकसभा में सद, लोकसभा के सदस्य के रूप में यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है और ये जानना ज़रूरी है कि लोकसभा अध्यक्ष लोकसभा सदस्य के रूप में शपथ ग्रहण करता है, लोकसभा अध्यक्ष का कोई अलग से शपथ ग्रहण नहीं करता। ये भी 2023 पीसीएस का प्रश्न था कि लोकसभा अध्यक्ष अलग से शपथ ग्रहण करता है? नहीं, ये लोकसभा अध्यक्ष नॉर्मल लोकसभा सदस्य का शपथ ग्रहण करता है राष्ट्रपति के सामने। किस युग्म को लोकसभा की सीटें समान हैं? तो ये देख लीजिए, जो समान सीटें हैं वो किन की किन की हैं, यहाँ सामने लिखा हुआ है। लोकसभा के दो सत्रों के अंतराल को क्या कहते हैं? सत्रावसान काल कहते हैं। अगला आ जाइए, लोकसभा की सामान्य अवधि पाँच साल होती है। हाँ, प्रथम बैठक के नियत तिथि से, जिस दिन पहली बैठक होगी उस दिन से पाँच साल, याद रखिएगा। आर्टिकल तिरासी का दो कहता है ये बात। संविधान के आर्टिकल 110 के तहत धन बिल किससे परिभाषित किया जा सकता है? ये पूरा धन बिल से संबंधित चीज़ों को आप देख सकते हैं, वीडियो है मेरी बना रखी है, देख लीजिएगा। लोकसभा सचिवालय किसके सीधे पर्यवेक्षण में आता है? लोकसभा अध्यक्ष के में आएगा। लोकसभा का गुंडा कौन है? लोकसभा अध्यक्ष। <laughs> लोकसभा का गुंडा कौन है? लोकसभा अध्यक्ष। ये आपको रट लेना चाहिए। राज्यसभा क्या है? राज्यसभा के सदस्यों की संख्या आपके सामने पहले मैं दे दूं राज्यसभा के सदस्यों से संबंधित चीज़ें, ताकि बार-बार प्रश्नों को ना रिवाइज करना पड़े। राज्यसभा की सबसे ज़्यादा सीटें इकतीस हैं, वो भी कहाँ पे हैं? उत्तर प्रदेश में। ये देख लीजिए, उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा सीटें कितनी हैं? इकतीस हैं, ये आपको पता होनी चाहिए। फिर उन्नीस है महाराष्ट्र में, फिर अट्ठारह होंगी कहाँ पे? देखिए पच्चीस, इकतीस कहाँ हैं? उत्तर प्रदेश में। इकतीस कहाँ हैं? उत्तर प्रदेश में। उसके बाद देख लीजिए वेस्ट बंगाल भी देखना पड़ेगा। पश्चिम बंगाल में सोलह हैं, उत्तर प्रदेश में इकतीस है, तमिलनाडु में अट्ठारह हैं। और ये इसको स्क्रीनशॉट लेकर रट लीजिए, ये आपको बड़ा काम देगा। कौन सा विधेयक राज्यसभा में प्रस्तुत नहीं किया जा, ये फिर बार बार आ चुका है प्रश्न। धन विधेयक को राज्यसभा में नहीं लोकसभा में प्रस्तुत किया जा सकता है। यहाँ देखिए, ये आवंटन मतलब सीटों का आवंटन, इससे संबंधित प्रश्न हमेशा याद रखिए। चूँकि चुनाव आने वाला है तो आपको ये पता होना चाहिए कि चुनाव से संबंधित एक प्रश्न यही होता है कि राज्यसभा में कितनी सीटें हैं किसी राज्य की और लोकसभा में उस राज्य की कितनी सीटें हैं। इससे संबंधित प्रश्न अक्सर आ जाता है, तो आप उस चीज़ को क्यों पीछे हटें। एक बॉक्स बनाइए, उस बॉक्स में दोनों चीज़ लिख लीजिए कि राज्यसभा में हर राज्यों का क्या प्रतिनिधित्व है और लोकसभा में कितनी सीटों का प्रतिनिधित्व है। ठीक है, अगला आ जाइए 616 प्रश्न पे। कुल हैं बारह ग्यारह सौ प्रश्न। कितना टाइम लगेगा मुझे नहीं पता, ठीक, कुल कितना टाइम लगेगा मुझे सच में नहीं पता, लेकिन फिर भी मैं लगातार जारी हूँ, जब तक ये फ़ोन चलेगा तब तक मैं वीडियो बनाऊँगा, नहीं तो फिर तीसरी वीडियो बनेगी और क्या।
नीचे दो कथन है जिनमें एक कथन को ए तथा दूसरे को आर कहा गया है। भारत में मंत्रिपरिषद संयुक्त रूप से लोकसभा, गलत, मंत्रिपरिषद लोकसभा के लिए। पहले ही चीज़ें देखिए क्लियर हो जाती हैं। जब आपको एक चीज़ दिख जाए इसका मतलब आधा चीज़ तो 50% तो सही हो गया ना। आप देखिए बीयू के प्रश्न में आया है, किस अनुच्छेद द्वारा संसद को यह अधिकार प्राप्त है कि राष्ट्रीय हित में राज्य सूची पर वह बना सकता है? दो सौ उनचास आर्टिकल के तहत, आर्टिकल दो सौ उनचास के तहत याद रखिएगा, आर्टिकल दो सौ उनचास के तहत संसद को यह अधिकार प्राप्त है कि वह राज्य सूची में वर्णित विषयों पर कानून बना सकता है। किसके संबंध में राज्यसभा का अन्य अधिकार है? याद रखिए, नई अखिल भारतीय सेवा के लिए, कोई नई अखिल भारतीय सेवा शुरू करनी है तो राज्यसभा के थ्रू जाएगा। आर्टिकल 312 के तहत राज्यसभा को भंग नहीं किया जा सकता। कार्यकाल छः वर्ष का, ये दूसरा गलत है, कार्यकाल छः वर्ष का होता है, प्रत्येक दो वर्ष बाद एक तिहाई लोग सदस्य होते हैं, इसके लिए 25 साल नहीं होता, गलत बात, 30 साल होती है राज्यसभा की मिनिमम एज। ठीक है, ये सेम प्रश्न देखिए दोबारा आ गया, इसलिए बार बार रिवाइज करने की जरूरत नहीं है। राज्यपाल के कार्यकाल कितना होता है? राज्यसभा के सदस्य का कार्यकाल छः साल, हर दो साल पर एक तिहाई सदस्य रिटायर होते हैं। आर्टिकल दो सौ उनचास में दस बार बता चुका, याद रखिएगा। राज्यों से क्या है ये आर्टिकल दो सौ उनचास के अंतर्गत किससे अधिक समय के लिए प्रवृत्त नहीं रहेगा? एक वर्ष से। यदि राज्यसभा में उपस्थित और मत देने वाले सदस्यों में से दो तिहाई सदस्य पारित यह कर दें कि राष्ट्रीय हित में आवश्यक है कि राज्य सूची में ऐसे विषय पर, भाई कुल मिला के आर्टिकल दो सौ उनचास राज्य से, राज्य सूची से संबंधित विषयों पर कानून बनाने का अधिकार देती है। राज्यसभा कितने सदस्यों को मनोनीत करता है? राष्ट्रपति बारह सदस्यों को। राज्यसभा द्वारा कब, हमें राष्ट्र राज्यसभा किसी के द्वारा भंग नहीं की जा सकती। ये तीन बार आया है, कोई गलती से हाँ मत कह दीजिएगा। देख लीजिए सीटों का आवंटन बार बार आया है, इसका मतलब अब जब मैं कह रहा हूँ तो याद रखिए एग्जाम में जरूर आएगा और इस लाइन को अलग से कोट कर लीजिएगा। क्या आ सकता है, ये जो आगामी एग्जाम है इसमें लोकसभा और राज्यसभा के सीटों का आवंटन अक्सर आ जाता है, तो उसको रट लीजिएगा। पहली बार विधायक को इस आधार पर सदन के सदस्य से अयोग्य किया गया कि वो इसकी अनुमति के बिना इसके साठ लगातार बैठकों में अनुपस्थित रहेंगे राज्यसभा के। ठीक है, अगला आ जाइए, ये थोड़ा तिरछा है फिर भी मैं कोशिश करूंगा कि इसको पढ़ दूं। राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? भारत का उपराष्ट्रपति। राज्यसभा धन विधेयक को कितनी अवधि तक? चौदह दिनों तक रोक सकता है। राज्यसभा को लोकसभा के समतुल्य शक्ति नहीं है, किसके मामले में? धन विधेयक के मामले में। ये सब क्लियर है, आपको पता है। ठीक है, धन विधेयक के मामले में। और क्या है, वह एकमात्र संघीय क्षेत्र कौन सा है जहां राज्यसभा के लिए एक सदस्य का निर्वाचन होता है? तो ये है पौंडीचेरी। अगला, भारत में राज्यसभा किसका प्रतिनिधित्व करती है? राज्यों का, राज्यों का और संघराज्य क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व करती है। भारतीय संसद के ऊपरी सदन राज्यसभा का अधिवेशन हुआ था। भारत संसद के ऊपरी सदन राज्यसभा का प्रथम अधिवेशन कब हुआ था? तो तेरह मई उन्नीस सौ बावन को। ये मैंने पहली वीडियो जब संसद पढ़ा रहा था तभी पढ़ा दिया था। भारत के प्रधानमंत्री को राष्ट्रपति क्या करता है? नियुक्त करता है। याद रखिएगा, प्रधानमंत्री की नियुक्ति होती है कि चुनाव होता है? गलत, प्रधानमंत्री की नियुक्ति होती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये आप याद रखिएगा। भारत के प्रधानमंत्री को राष्ट्रपति निर्वाचित नहीं करता, चयनित नहीं करता, नियुक्त करता है।
ठीक है, अगला आ जाइए, नीचे कूट दे रखा है, ये प्रश्न ऊपर है। ठीक, ये प्रश्न फिर आ चुका है, दोबारा आ चुका है। अब देखिए इस प्रश्न को देखिए जो बड़ा इंपॉर्टेंट है, पीएमओ प्रधानमंत्री कार्यालय के विषय में ये क्या है, 1977 में अस्तित्व में आया। ये क्या बात है, प्रधान कैबिनेट, इसका प्रधान कैबिनेट सचिव होता है, ये बिल्कुल सही बात है, प्रधान इसका कैबिनेट सचिव होता है। लेकिन इसका क्या है, कौन सा कथन सत्य है, ये गलत है, सॉरी। प्रधानमंत्री के कार्यालय में नीचे 1977 तक प्रधानमंत्री कार्यालय को प्रधानमंत्री सचिवालय कहा जाता था। 1977 से प्रधानमंत्री सचिवालय का नाम बदल के प्रधानमंत्री कार्यालय हो गया। और याद रखिएगा मोरारजी देसाई के टाइम पे ये हुआ। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप इसको रट लीजिएगा, ये जानना आपके लिए ज़रूरी है। भारतीय संविधान में निम्न कथनों पर विचार करिए, जरा ध्यान से देखिए। संघ मंत्री परिषद लोकसभा के प्रति सामूहिक रूप से उत्तरदायी होती है, सही बात है। संघ के मंत्री प्रधानमंत्री के प्रसाद पर्यंत अपने पद धारण करेंगे, ये कहाँ है? कोई भी प्रधानमंत्री के पद प्रसाद पर्यंत नहीं होता। याद रखिए प्रसाद पर्यंत सिर्फ राष्ट्रपति के जब भी होता है तो होता है। प्रधानमंत्री परिषद किसके प्रति है? लोकसभा के प्रति। अगला प्रश्न, प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? राष्ट्रपति करता है। राज्य में मंत्रिपरिषद एक बहुस्तरीय रचना होती है। कैबिनेट में परिषद के सभी सदस्य सम्मिलित होते हैं? नहीं, कैबिनेट में बहुत गिने चुने सदस्य सम्मिलित होते हैं जिनको प्रधानमंत्री बुलाता है। किस सदन के सदस्यों द्वारा बहुमत से अविश्वास प्रस्ताव पारित होने पर मंत्रिपरिषद को त्याग त्यागपत्र देना है? लोकसभा में। ठीक, अगला, अब संविधान मंत्रिपरिषद के आकार की बाहरी सीमा पर प्रतिबंध लगाता है। ऐसे विधायकों को शासक दल के पक्ष में दल बदल करने से रोकने के लिए किया गया है। दोनों बात सही है। दल बदल कानून के बारे में आपको जान लेना चाहिए। संविधान की अनुसूची दसवें में बात की गई है दल बदल कानून की। कौन राज्यसभा का सदस्य होते हुए भी लोकसभा की कार्यवाही में भाग ले सकते हैं? तो जो मंत्री ऐसे हैं, याद रखिएगा, ऐसा आदमी जो मंत्री हो भारत सरकार का राज्यसभा से, याद रखिए राज्यसभा राज्यसभा का सदस्य हो और मंत्री हो, वो लोकसभा में की कार्यवाही में भाग ले सकते हैं, बैठ सकते हैं। इनमें से किस परिस्थिति में पूरी मंत्रिपरिषद भंग नहीं होती? अगर कोई कैबिनेट मंत्री त्यागपत्र दे दे तो पूरी कैबिनेट नहीं, पूरी मंत्रिपरिषद नहीं भंग होगी। लेकिन अगर मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री त्यागपत्र दे दे तो पूरी की पूरी कैबिनेट भंग हो जाएगी, पूरी की पूरी मंत्रिपरिषद भंग हो जाएगी। निम्न में से कौन अपने प्रधानमंत्रित्व काल में लोकसभा के सदस्य रहे? ये क्या है? कौन अपने प्रधानमंत्रित्व काल में लोकसभा के सदस्य थे? चंद्रशेखर जी। अगला, कौन एक प्रधानमंत्री ने अपने कार्यकाल में संसद का सामना ही नहीं किया? कौन थे? चौधरी चरण सिंह जी। याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, चौधरी चरण सिंह जी कभी क्या है, संसद का सामना ही नहीं किया। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है जो कि आ सकता है। भारत के बारहवें राष्ट्रपति इंद्र कुमार गुजराल थे। कौन भारत के प्रधानमंत्री बनने से पहले राज्य के मुख्यमंत्री नहीं रहे? चंद्रशेखर। उप प्रधानमंत्री का सृजन कब हुआ? संविधान के प्रावधानों से हटकर हुआ। ठीक है, लाल कृष्ण आडवाणी इस पद पर नियुक्त किया गया था कभी। निम्न में से कौन प्रधानमंत्री समय राज्यसभा का प्रधानमंत्री बनते समय राज्यसभा का सदस्य कौन था?
इंदिरा गांधी। बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न। अगला, किस प्रधानमंत्री के कार्यकाल में दल विरोधी विधेयक पास हुआ? राजीव गांधी के टाइम पे। राजीव गांधी के टाइम पे दल विरोधी विधेयक पास हुआ। अठहत्तरवें अनुच्छेद में क्या प्रावधान है? प्रधानमंत्री के दायित्वों का, ठीक है। अगला, कौन एक व्यय भारत की संचित निधि पर भारित नहीं है? भारत के प्रधान जितने वेतन हैं प्रधानमंत्री के भत्ते वेतन अधिक समय, कौन अपने राजनीतिक जीवन में प्रधानमंत्री के पद पर एक बार से अधिक बार समयांतराल के बाद सुशोभित किया? इंदिरा गांधी रही होंगी और कौन हो सकता है, इसका तो पहले से ही पता था। मतलब इसमें कई लोग हैं, देख लीजिए कौन कौन है, तीन चार पाँच। कौन तीन चार पाँच है? तीन है गुजराली गुल, गुलजारी लाल नंदा, इंदिरा गांधी और अटल बिहारी वाजपेयी, ठीक है। ठीक, अब इसमें कहा जाए तो अटल बिहारी वाजपेयी से ज़्यादा इंदिरा गांधी रही, तीन बार रही। अब मोदी जी तो नरक कर दिए, मोदी जी तो ज़बरदस्ती हैं, चौथी बार फिर हो जाएंगे। भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद प्रधानमंत्री की नियुक्ति से संबंधित है? तो चौहत्तर है मंत्रिपरिषद के बारे में, पचहत्तर है प्रधानमंत्री की नियुक्ति, छिहत्तर है महान्यायवादी, अठहत्तर है प्रधानमंत्री के कर्तव्य। मैं एक बार फिर बता दूं कि अनुच्छेदों को रटने का सबसे अच्छा तरीका मैंने ऑलरेडी बता रखा है आपको, ठीक। तो लोकसभा समिति के लोक सेवा लोक लेखा समिति के सदस्य होते हैं पंद्रह लोकसभा, पंद्रह राज्यसभा, टोटल बाईस होते हैं, याद रखिएगा। भारत के नियंत्रक कैग का ऑडिट रिपोर्ट परीक्षण करती है कौन सा? कैग किस चीज़ का ऑडिट रिपोर्ट परीक्षण करती है? ये है लोक लेखा समिति की, ठीक है। मतलब कैग जो भी रिपोर्ट देगा उसका रिपोर्ट का ऑडिट का परीक्षण कौन करेगा? कैग ने एक रिपोर्ट दी तो उसका परीक्षण कौन करेगा? लोक लेखा समिति करेगी। भारतीय संसद की सबसे पुरानी तथा महत्वपूर्ण समिति कौन सी है? ये एक इंपॉर्टेंट है, लोक लेखा समिति। अगला जो भारत संसद की लोक लेखा समिति के अध्यक्ष को कौन निर्देशित नाम निर्देशित करता है? लोकसभा का अध्यक्ष। विशेषाधिकार समिति कितने सदस्य होते हैं? विशेषाधिकार समिति में पंद्रह सदस्य होते हैं। निम्न में से किस अनुदान को संसद में प्रस्तुत करने से पहले लोक लेखा समिति का अनुमोदन प्राप्त होना चाहिए? तो इसके बारे में याद रखिए डी। डी क्या है? अब भाई हर चीज़ मुझे भी याद नहीं रहती, अधिक अनुदान के बारे में कुछ चीज़ें कभी देख लेना चाहिए गलत करने के बजाय, ठीक है। सिविल सेवाओं में सुधार हेतु होंटा समिति का गठन कब किया? सिविल सेवाओं में सुधार के लिए होंटा समिति, ये आप याद रखिएगा 2004 में किया गया, ठीक। अगला आ जाइए, अगला प्रश्न क्या है? लोकसभा में अविश्वास प्रस्ताव करने के लिए सदस्यों की कितने, कम से कम कितने सदस्यों की सहमति होनी चाहिए? तो याद रखिए कम से कम 50 सदस्यों की, 50 लोग तो खड़े उठे। अगला, कौन सी एक सबसे बड़ी संसदीय समिति है? तो प्राक्कलन समिति सबसे बड़ी संसदीय समिति है। एक बार फिर सभी संसदीय समितियों को ध्यान से देख लीजिए। लोक लेखा समिति में 22 सदस्य होते हैं, 15 लोकसभा, 15, देख लीजिए ध्यान से, सॉरी उल्टा हो गया। लोक लेखा समिति में 22 सदस्य हैं, 15 लोकसभा से तो सात राज्यसभा से। प्राकलन समिति में तीस तीस समिति हैं। इसका फोटो आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा या इसको रट लीजिएगा। सहकारी सरकारी उपक्रम समिति में बाईस और मतलब टोटल बाईस हैं, पंद्रह और सात। याचिका समिति में पंद्रह और दस। संसद की स्थायी समिति के सदस्यों को लोकसभा राज्यसभा से किस आधार पर लिया जाता है? टू इस टू वन, दो लोकसभा से तो एक राज्यसभा से। पीछे एक प्रश्न में मेरी शायद बोलने में गलती हो गई, पंद्रह पंद्रह बोल दिया जबकि वो पंद्रह और सात होने चाहिए। प्राकलन समिति के सदस्यों का कार्यकाल होता है एक वर्ष, याद रखिए। निम्न में से कौन सा एक प्रस्ताव भारत में मंत्रिपरिषद रख सकती है? विश्वास प्रस्ताव। ठीक, ध्यानाकर्षण सूचना के प्रावधान में से किस क्षेत्र की सीमित किया गया? स्थगन प्रस्ताव। ठीक है, प्राकलन समिति के किस सदन के सदस्यों द्वारा गठित की जाती है? प्राकलन समिति लोकसभा की बात हो रही है। ठीक है, निम्न में से किस, निम्न प्रस्तावों में से किसका संबंध, ठीक है, संघीय बजट से है? तो कटौती प्रस्ताव का संबंध संघीय बजट से है। ठीक है, अगला, निम्न में से किसके बारे में संसदीय समिति गठित नहीं की गई? अल्पसंख्यक कल्याण के मामले में। दिनेश गोस्वामी समिति का किससे संबंध था? निर्वाचन सुधार से। ये एक मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसलिए इन सब चीज़ों को बिल्कुल मत भूलिएगा। ये क्या क्या है देख लीजिए, फिर से मैं बता दूं कौन सी समिति है। तारकुंडे समिति, इंद्रजीत गुप्त समिति, ये सब किससे संबंधित है? चुनावी सुधारों से संबंधित, ये आपको रट लेना चाहिए। विभिन्न संविधान संशोधन, अब ये बड़ा ज़रूरी है, संविधान संशोधन से संबंधित प्रश्न आपके लिए जानना बड़ा ज़रूरी है। चलिए यहाँ से शुरू करते हैं। मैं आपको पहले ही बता दूं कि मेरी बैटरी कम है, हो सकता है किसी समय ये ऑफ हो जाए। जिस समय ये फ़ोन ऑफ होगा इसका मतलब वहाँ तक ये वीडियो बन चुका होगा। मैं वीडियो को ऐसे ही अपलोड करता हूँ बिना किसी एडिट किए हुए, तो आप बुरा मत मानिएगा, एक और वीडियो डाल दूंगा, तीन वीडियो देख लीजिएगा। ठीक है, भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? याद रखिएगा, हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम उन्नीस सौ छप्पन का ये आ सकता है, सती प्रथा उन्नीस सौ सतासी का, हिंदू विवाह उन्नीस सौ पचपन का। पिछड़े वर्ग का नागरिक संबंधित कौन सा एक संविधान में परिभाषित नहीं, आर्थिक दृष्टि से पिछड़ा संविधान में नहीं है, यह हाल में बनाया गया है। किस संविधान संशोधन अधिनियम से एक ही व्यक्ति को दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल बनाने का प्रावधान किया गया? सातवें संशोधन से। ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको आपको रटना है अच्छे तरीके से। भारतीय संघ में देखिए, आप जब पढ़ रहे थे एम लक्ष्मीकांत तब ये सब कहीं जिक्र नहीं आया, लेकिन जब प्रश्नों में आप देखने लगे तो इससे उल्टा होता है, आपको रटना पड़ता है कुछ चीज़ें। आप सोचे कि मैं समझ के काम चला लूँगा तो यहाँ नहीं, यहाँ रटना पड़ेगा। भारतीय संघ से किस राज्य के पृथक होने द्वारा प्रतिबंधित किया गया? संविधान के सोलहवां संविधान उन्नीस सौ तिरसठ के द्वारा। ठीक है, किसी राज्य, कोई भी राज्य भारत से पृथक नहीं हो सकता। अगला देखिए, किस संविधान संशोधन के द्वारा, किस संविधान संशोधन द्वारा संपत्ति का अधिकार क्या बना दिया गया? वैधानिक अधिकार है और उसको मूल अधिकार से हटा दिया गया, तो चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा। चौवालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर द्वारा ये जो मूल अधिकार था, संपत्ति का अधिकार, उसको हटा के आर्टिकल तीन सौ क में रख दिया है और विधिक अधिकार बना दिया। किस संविधान संशोधन के द्वारा दिल्ली को राष्ट्रीय राजधानी घोषित किया गया? सिक्सटी नाइन, उनहत्तर इक्यानवे। इसको रेड डालिए, बहुत बार आ रखा है, देख लीजिए कितनी बार आया है, ये आपको अपने आप समझ में आ जाएगा। तिहत्तरवां संविधान संशोधन स्थानीय स्वशासन से संबंधित आ रहा है, बिल्कुल। तिहत्तरवें संविधान संशोधन ने पंचायतों को अति अपेक्षित संवैधानिक दर्जा प्रदान कर दिया, तो बिल्कुल सही बात है, दोनों एक दूसरे की सही व्याख्या करते हैं, ठीक है। निम्न में से किस समय, आपको ये तो पता होना चाहिए, पंचायती राज से कम से कम दो प्रश्न जरूर आते हैं, कम से कम एक या दो प्रश्न किसी भी एग्जाम में पंचायती राज से कम से कम एक या दो प्रश्न जरूर आते हैं। अगला आ जाइए, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारत के संविधान में दल बदल कानून, तो बावनवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा, बावनवा पचासी, बावन पचासी याद रखिएगा। भारतीय संविधान के आर्टिकल 19 में सहकारी समितियों को कब जोड़ा गया? सत्तानवे संविधान संशोधन 2011 द्वारा। ये सब बड़े इंपॉर्टेंट है क्योंकि पिछले सालों के प्रश्नों में आए हुए हैं। अगला, चौरासीवां संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा किस वर्ष तक लोकसभा में सीटों की कुल संख्या में परिवर्तन नहीं हो सकता? 2026 तक नहीं हो सकता। भारत में किस संविधान संशोधन द्वारा मत की आयु, वोटिंग की आयु 21 से घटाकर 18 कर दी गई? तो याद रखिएगा इकसठवां, इकसठ अट्ठासी, इकसठ अट्ठासी। कुछ लोग इसको गलती से पढ़ लेते हैं इकसठ नवासी, गलत, इकसठ अट्ठासी, इकसठवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अट्ठासी लागू हुआ नवासी में, ठीक है ना। जीएसटी को किसके तहत क्या किया गया? जीएसटी को किस संविधान संशोधन के तहत लाया गया? तो एक सेकंड, जीएसटी को 101वां संविधान संशोधन के तहत लाया गया। जीएसटी को 101वां संविधान संशोधन के तहत लाया गया, ठीक। एक सौ एकवां संविधान संशोधन 2016। भारतीय संविधान का सौवां संविधान संशोधन किससे संबंधित है? बांग्लादेश के साथ भूमि समझौता से। ये 101, 102, 103, 104, ये चार संशोधन आपको एकदम रट लेना चाहिए। 104वां संविधान संशोधन क्या है? एससी और एसटी को विधानसभा में आरक्षण को 2030 तक बढ़ा दिया गया है, ठीक है। 103वां संविधान संशोधन इकोनॉमिक बैकवर्ड क्लास के से रिलेटेड है, मतलब 10% जो वो दिया गया है। 102वां संविधान संशोधन ओबीसी के लिए संवैधानिक दर्जा बना दिया गया। 101वां जीएसटी है और सौवां क्या है? बांग्लादेश से भूमि समझौता। निन्यानवा था एनजेएसी, ठीक है, जिसको क्या कर दिया गया? खत्म कर दिया सुप्रीम कोर्ट ने। चौरानवेवां संविधान संशोधन आर्टिकल 164 में संशोधन हुआ। पंचानबेवें के तहत 334 में संशोधन किया। छियानवे के तहत आठवीं अनुसूची में और 103 के तहत आर्टिकल 15 में संशोधन किया गया, ठीक। लोकसभा के सदस्यों की संख्या 525 से बढ़ाकर 545 कब कर दी गई? कब की गई? इकतीसवां संविधान संशोधन के द्वारा। शिक्षा के प्रारंभ में राज्य सूची का विषय था शिक्षा, उसके बाद उसको समवर्ती सूची में बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 द्वारा डाल दिया गया। अब ये प्रश्न आ जाए तो आपको लगेगा कहाँ से प्रश्न आया है, लेकिन यहाँ से प्रश्न आया है। ये देख लीजिए, लोअर पीसीएस 2008 में पूछा है, 2017 में पीसीएस में पूछा है। अगला, भारतीय संविधान के हिंदी पाठ को किन संशोधनों के द्वारा प्रकाशित करने के लिए अधिकृत किया गया है? तो अट्ठावनवां संविधान संशोधन सतासी।
भारत के संविधान का पहला संशोधन जो उन्नीस सौ इक्यावन में पारित हुआ किससे संबंधित था? कुछ राज्यों में कृषि और कृषि भूमि संबंधित सुधारों के संरक्षण से था। अगला आ जाइए, भारतीय संविधान के किस संशोधन द्वारा राजाओं की उपाधि को खत्म कर दिया गया? तो छब्बीसवें संविधान संशोधन द्वारा खत्म कर दिया गया। अब याद रखिए, आपने ये भर सुना होगा कि उपाधियों का अंत और अस्पृश्यता का अंत, लेकिन यहाँ पे संविधान संशोधन भी जानना जरूरी है। छब्बीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ इकहत्तर द्वारा आपको ये पता होना चाहिए कि सारे वो खत्म कर दिए गए, जितना राजा हो जाए था ये सब बंद कर दिया गया। ठीक है, अगला क्या है, बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत तीन शब्द जोड़े गए, क्या? समाजवादी, पंथ निरपेक्ष और अखंडता। अगला, संपत्ति के मौलिक अधिकारों को 1978 में चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा समाप्त किया गया, दसों बार पूछ लिया है। चौवालीसवें संविधान संशोधन के अधिकार को, संपत्ति के अधिकार को कानूनी या वो वाला अधिकार बना दिया गया। याद रखिए, कौन एक संवैधानिक अधिकार मौलिक कर्तव्यों से संबंधित है? बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर सरदार स्वर्ण सिंह की समिति के आधार पर इसको बना दिया गया। भारतीय संविधान के किस संशोधन द्वारा आंतरिक अव्यवस्था के स्थान पर सशस्त्र विद्रोह को सम्मिलित किया गया? याद रखिए, चौवालीसवें संविधान संशोधन में। निम्न में से कौन संविधान के बयालीसवें द्वारा नीति निरूपक तत्वों में नहीं जोड़ा गया? समान आचार संहिता को नहीं जोड़ा गया। तिहत्तर और चौहत्तर किससे सृजन के लिए उत्तरदायी हैं? तो याद रखिएगा, ये हैं उत्तरदायी किसके लिए? राज्य निर्वाचन आयोग, जिला नियोजन समिति और राज्य वित्त आयोग के लिए। किसके लिए है ये? पंचायती राज से संबंधित है, आपको पता होना चाहिए। तिहत्तरवां और चौहत्तरवां तो सब कुछ उसी से संबंधित होगा। अब आपको पिछली बार मैंने एक प्रश्न पूछा था कि पंचायती राज से संबंधित चुनाव कौन कराता है, या जो लोकल बॉडी के चुनाव होते हैं उसके लिए राज्य निर्वाचन आयोग होता है। संविधान संशोधन का कौन सा एक बताता है कि मंत्रिमंडल में कुल मंत्रियों की संख्या लोकसभा के सदस्यों की कुल संख्या के पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं हो सकती। इक्यावन नाइन्टी वन मतलब इक्यानवेवां संविधान संशोधन 2003 कहता है कि प्रधानमंत्री को मिला लीजिए और सारे मंत्रियों, इन सब की संख्या पूरे संख्या के पंद्रह परसेंट से अधिक नहीं हो सकती। ठीक है, और राज्यों में क्या है, बारह से कम नहीं हो सकती। भारतीय संविधान का उन्यासीवां संविधान संशोधन किससे संबंधित है? लोकसभा और राज्य विधानसभा में अनुसूचित जातियों और जनजातियों के आरक्षण से। ठीक है, अगला आ जाइए, तिरानवेवां संविधान संशोधन शिक्षण संस्थाओं में ओबीसी आरक्षण से। कौन सा एक भारतीय संसद के दोनों सदनों द्वारा अलग अलग विशेष बहुमत से पारित होना पारित होना आवश्यक है? संविधान संशोधन विधेयक। भारत की सरकारी भाषा का प्रावधान का संशोधन हो सकता है, आर्टिकल तीन सौ तिरालीस से संबंधित है, याद रखिए, सामान्य बहुमत से हो सकता है। ये प्रश्न बहुत ज़रूरी है और अक्सर आपके सामने दिख जाएगा। याद रखिए, शिक्षा का अधिकार छियासीवां संविधान संशोधन, नगर पंचायत चौहत्तर, ग्राम पंचायत तिहत्तर, सेवा कर अट्ठासी संविधान संशोधन। ठीक है, और मैं आपको बता देता हूँ और क्या आ सकता है।
संविधान में संशोधन की पहल की जा सकती है संसद के किसी भी सदन में। संविधान में अगर संशोधन करना है तो लोकसभा या राज्यसभा दोनों में से किसी में भी इसकी शुरुआत की जा सकती है। चलिए अब मैं कुछ संविधान संशोधन बताता हूँ, जैसे न्यायिक पुनरीक्षण की शक्ति का परिसीमन, अड़तीसवां संविधान संशोधन। संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकारों से हटाया, चौवालीसवां। मताधिकार की एज 21 से हटा के 18 कर दी, इकसठवां। उद्देशिका में पंथ निरपेक्ष जोड़ा गया, बयालीसवां संविधान संशोधन। एक और सबसे ज़रूरी, संविधान का कौन सा संशोधन यह प्रावधानित करता है कि कोई कानून जो राज्य के उन नीति निदेशक तत्व जो अनुच्छेद उनतालीस में वर्णित है प्रभावी बनाने के लिए किया जाए, और ये है पच्चीसवां संविधान संशोधन। नागरिकता संशोधन विधेयक 2019 कब से पारित किया गया? तो 12 दिसंबर 2019 से। वरीयता क्रम एक सबसे ज़रूरी प्रश्न, ये ये प्रश्न अक्सर आपको दिख जाएगा और इस पे मैं एक वीडियो बाद में अलग से बना भी दूंगा। वरीयता क्रम सबसे भारत में अगर वरीयता क्रम देखा जाए तो सबसे ऊपर होता है राष्ट्रपति, उसके बाद होता है उपराष्ट्रपति, फिर प्रधानमंत्री। मतलब ये सीक्वेंस आपको रटना है कम से कम आठ तक, आठ सीक्वेंस तक रटना है। सबसे ऊपर कौन होगा? राष्ट्रपति, फिर कौन होगा? उपराष्ट्रपति, फिर कौन होगा? प्रधानमंत्री, फिर कौन होगा? राज्यों के राज्यपाल अपने अपने राज्यों में, ठीक। मतलब फिर से सीक्वेंस, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, राज्यों के राज्यपाल, उसके बाद भूतपूर्व राष्ट्रपति, फिर उप प्रधानमंत्री, उसके बाद भारत के मुख्य न्यायाधीश। ये आप इंपॉर्टेंट तौर पे याद कर लीजिए कि लोकसभा अध्यक्ष को मुख्य न्यायाधीश, भारत के मुख्य न्यायाधीश के समकक्ष रखा गया है और दोनों की जो संख्या है वो कौन से नंबर पे है? छठवीं पोजीशन पे हैं। ये आपको रट लेना चाहिए। फिर सर्वोच्च न्यायालय के अन्य न्यायाधीश नौवें नंबर पे हैं। भारत रत्न वाले कितने लोग हैं याद रखिएगा। फिर से एक बार मैं बता दे रहा हूँ, ये आपको रटना है क्योंकि एग्जाम में बार बार आ जाता है। ये क्या है? सबसे पहले राष्ट्रपति, राष्ट्रपति के बाद फिर उपराष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति के बाद फिर प्रधानमंत्री, मतलब प्रधानमंत्री कितने नंबर पे है? तीन नंबर पे है। चौथा राज्यों के राज्यपाल अपने अपने राज्यों में, ठीक। भूतपूर्व राष्ट्रपति फिर आते हैं, फिर क्या है? पूर्व भूतपूर्व राष्ट्रपति, फिर उप प्रधानमंत्री, फिर क्या है? भारत के मुख्य न्यायाधीश और लोकसभा अध्यक्ष, दोनों कौन से पायदान पर हैं? छठे नंबर पे हैं। फिर सातवें नंबर पे संघ के कैबिनेट मंत्री, भूतपूर्व प्रधानमंत्री, लोकसभा में विपक्ष के नेता, ये सब सातवें नंबर पे हैं, ठीक। नीति आयोग के उपाध्यक्ष। फिर सातवां ए, ये एक बार आ चुका है एग्जाम में, भारत रत्न वालों को किस नंबर पे रखा गया है? सात ए पे रखा गया है। आठवें पे राष्ट्रमंडल के उच्चायुक्त हैं। नौवें पे सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश हैं। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश किस पे हैं? छठे नंबर पे हैं। किसके साथ हैं? लोकसभा अध्यक्ष के साथ। और सारे न्यायाधीश के कई नंबर पे हैं? नौवें नंबर पे हैं, ठीक। संघ लोक सेवा आयोग का चेयरमैन दसवें नौवें नंबर पे आता है, नौ ए नंबर पे। अगला प्रश्न आ जाइए, राज्य सरकार की संरचना और उसकी कार्यप्रणाली। अब तक हम लोगों ने जानी किसकी कार्यप्रणाली? संघ की। अब हम लोग बात करेंगे राज्य की। निम्न में से किसे राज्यपाल नियुक्त, राज्यपाल किसे नियुक्त नहीं करता? उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की नियुक्ति। मैंने बताया था उच्च न्यायालय और सर्वोच्च न्यायालय के हर न्यायाधीशों की नियुक्ति सिर्फ कौन करता है? भारत का राष्ट्रपति करता है। ये मैंने अपने पढ़ाते समय इंडियन पॉलिटी को बताया था। भारत किसी राज्य का, भारत में किसी राज्य का राज्यपाल अपने पद पर कब तक कार्यरत रह सकता है? राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत। याद रखिएगा, कोई भी कभी एग्जाम में देखिए प्रधानमंत्री के प्रसाद पर्यंत कोई नहीं रहता, सब किसके प्रसाद पर्यंत रहते हैं? राष्ट्रपति के। राष्ट्रपाल किसके प्रति उत्तरदायी है? राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी है। मतलब राज्यों में जो राज्यपाल रहता है वो संघ सरकार का एक प्रतिनिधि रहता है राज्यों में, ताकि भारत की एकता बनी रहे। अगला आ जाइए, भारत के राज्यपाल से संबंधित भारत उसे जन्म से भारत का नागरिक होना चाहिए। ये बहुत ज़रूरी है जानना, वो जन्म से भारत का नहीं, वो भारत का नागरिक होना चाहिए। तो इसका क्या है, दो और चार सही है। उसकी एज पैंतीस वर्ष पूरी कर चुका हो, ये भी सही है। चलो ये सही है, पैंतीस वर्ष पूरी कर चुका हो। उसका कार्यकाल आमतौर पे कितने साल का होता है? पाँच वर्ष का होता है। लेकिन सबसे ज़रूरी बात, वो किसके प्रसाद के पर्यंत काम करता है? राष्ट्रपति उसको जब चाहे तब हटा दे, कोई कुछ नहीं कर पाएगा। आमतौर पर उसका कार्यकाल कितने साल होता है? पाँच साल। लेकिन राष्ट्रपति उसको कभी भी हटा सकता है, क्योंकि वो राष्ट्रपति के किसमें है? प्रसाद पर्यंत है, पर्यंत है। अगला आ जाइए, ये प्रश्न देख लीजिए, भारतीय संविधान के अनुसार एक ही व्यक्ति एक समय में दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल हो सकता है। बिल्कुल, अभी एक प्रश्न इससे संबंधित आ चुका गया है। ठीक, प्रत्येक राज्य के लिए एक राज्यपाल होगा, ये भी सही है, दोनों सही है। सॉरी, एक ही व्यक्ति एक ही समय में नहीं, एक व्यक्ति एक समय में दो या दो से अधिक राज्यों पर, याद रखिएगा संविधान के सातवें संशोधन 1956 में कहा गया कि कोई व्यक्ति, अनुच्छेद की कोई बात एक ही व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों के लिए नियुक्त होने से निवारित नहीं करेगी। याद रखिएगा, ये मतलब एक आदमी क्या है, ये प्रश्न फिर से देख लीजिए, मैं भी कंफ्यूज ना हूँ और आप भी ना हो। इसमें सही क्या है, क्या सही है? ए गलत है पर आर सही है। मतलब एक समय में एक ही आदमी दो राज्यों का राज्यपाल नहीं हो सकता, ये सातवां संशोधन कहता है। ये इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, सातवां संशोधन उन्नीस सौ छप्पन। कुछ आकस्मिकताओं में राष्ट्रपति को राज्यपाल के कृत्यों का, देखिए सेम प्रश्न दोबारा रिवाइज हुआ, 160 अनुच्छेद, ये मैं आपको बता चुका। ठीक, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है, इस पे आ जाइए। निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है, तो क्या है? राज्यपाल के अध्यादेश निर्माता स्व विवेक की शक्ति है, नहीं, गलत बात। निम्न में से कौन भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्यपाल को राज्य विधानमंडल के विश्रांति काल में, कौन से काल में? विश्रांति काल में अध्यादेश करने की शक्ति देता है, 213। मैंने आपको शुरुआत में बताया था आर्टिकल 123, 213, 123 के तहत राष्ट्रपति अध्यादेश जारी करता है, तो 213 के तहत राज्यपाल जारी करता है। किसी राज्य के राज्यपाल द्वारा जारी ऑर्डिनेंस का अनुमोदन होना आवश्यक है राज्य की विधायिका द्वारा। ठीक है, अगला, कौन पंचायतों की वित्तीय स्थिति का पुनरावलोकन करने वित्त आयोग का गठन करता है? याद करिए, राज्य के वित्त आयोग का गठन कौन करता है? राज्यों के वित्त आयोग का गठन संबंधित राज्यपाल का, मतलब संबंधित राज्य का राज्यपाल करता है। राज्यपाल को पद एवं गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश। गलती से राष्ट्रपति मत लिख दीजिएगा कभी।
ठीक, एक और प्रश्न, विधानसभा के सदस्यों की निर्भरताओं से संबंधित प्रश्नों का अंतिम विनिश्चय किसके द्वारा लिया जाता है? राज्यपाल द्वारा लिया जाता है। ठीक है, और अगला प्रश्न, राज्यपाल के लिए मार्गदर्शक सिद्धांत निर्धारित किए जाने चाहिए, अनुशंसा कब की गई? प्रशासनिक सुधार आयोग द्वारा। राजस्थान के राज्यपाल जिन्हें बर्खास्त किया गया था रघुकुल तिलक थे। ठीक है, अब ऐसे बहुत सारे, मतलब आप किसका किसका नाम बताएं। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत राज्यपाल को बहत्तर एक सौ इकसठ रट लीजिए, कुछ नहीं करना, याद रखिए, लेकिन राज्यपाल को सैन्य मामलों में कोई अधिकार नहीं है। ठीक है, अब ये तो हुआ राज्यपाल। एक और जान लीजिए, ये क्या है? राज्य विधान मंडल के बारे में। ठीक, राज्य विधानमंडल के बारे में जरा सा इस प्रश्न को ध्यान दीजिए। जब राज्य विधानसभा के अध्यक्ष को अपनी सीट रिक्त करनी हो तो अपना त्यागपत्र अपने हस्तलेख में किसको सौंपेगा? याद रखिए, deputy speaker of the state legislature, राज्य के विधानसभा के। ठीक, राज्य के, अरे यार सीधे सीधे ना टहला रहा, सीधा सीधा प्रश्न, अगर लोकसभा का अध्यक्ष रिजाइन करेगा तो किसको देगा? उपाध्यक्ष को। ठीक वैसे ही विधानसभा का अध्यक्ष रिजाइन करेगा तो उपाध्यक्ष को देगा। याद रखिएगा, लोकसभा और राज्यसभा में मैंने आपको बताया था कि संघ, संघ के विधानमंडल का जो तरीका है वैसे ही लगभग लगभग राज्य के विधानमंडल का भी तरीका है, सब कुछ ऑलमोस्ट वैसा ही है। उत्तर प्रदेश विधान परिषद वित्त विधेयक को कितने दिन विलंबित कर सकती है? तो चौदह दिन। याद रखिए, विधान परिषद अगर कोई धन विधेयक विधानसभा ने भेज दिया तो सब कुछ वैसा ही है, जैसे राज्यसभा होता है वैसे ही विधान परिषद का काम है, थोड़ा सा अंतर है, बाकी का कोई अंतर नहीं है काम में। ठीक है, राज्य विधानसभा में कोई विधान पुनर्स्थापित नहीं किया जाएगा। राज्य के संस मतलब पहले राज्यपाल की परमिशन ली जाती है, फिर उसके बाद विधानसभा में भेजा जाता है। किस राज्य में द्विसदनात्मक विधायिका नहीं है? मध्य प्रदेश में। याद रखिएगा, आपको ये जानना बड़ा ज़रूरी है क्या कि कितने राज्यों में द्विसदनात्मक मतलब विधानसभा विधान परिषद है, ये एक जगह नोट डाउन कर लीजिएगा। ठीक, किसको भंग नहीं किया जा सकता परंतु समाप्त किया जा सकता है? राज्य की विधान परिषदों को भंग नहीं किया जा सकता, समाप्त कर सकते हैं आप। ठीक, किस राज्य की विधान परिषद का ये प्रश्न यूपी पीसीएस में आ चुका है, रिसेंटली आया है, बहुत पुराना नहीं है, एक दो साल पहले आया है। क्या राज्य की विधान परिषद, अगर किसी राज्य को विधान परिषद का निर्माण करना है, स्थापना करना है तो आर्टिकल 169। भारत के किस राज्य में दिसंबर 2014 तक विधान परिषद नहीं थी? तो ये बात था मध्य प्रदेश में। ठीक है, बाकी का बिहार, कर्नाटक, महाराष्ट्र में है। भारतीय संविधान के 170 के अनुसार किसी राज्य की विधानसभा के सदस्यों की न्यूनतम या अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? छः या साठ या पाँच सौ। ठीक है, अगला आ जाइए, विधान परिषद में मनोनीत सदस्यों की संख्या एक बटे छः। ये आप ये लाइन याद कर लीजिएगा, विधान परिषद में कुल संख्या के पाँच बटे छः सदस्य अप्रत्यक्ष रूप से निर्वाचित होंगे, एक बटे छः सदस्य राज्यपाल द्वारा निर्दिष्ट होंगे। पहले देख लीजिए पाँच बटे छः का मतलब क्या, कुल विधान परिषद का एक बटे तीन भाग स्थायी स्थानीय निकायों से भरा जाएगा, निर्वाचित किया जाएगा। एक बटे बारह स्नातक, एक बटे बारह माध्यमिक पाठशाला के शिक्षण पढ़ाने वाले मतलब टीचरों द्वारा, एक बटे तीन भाग राज्य विधानसभा के सदस्यों द्वारा ऐसे व्यक्तियों से निर्वाचन होंगे जो विधानसभा के सदस्य नहीं है, और बचा एक बटे छह सदस्य राज्यपाल ऐसे व्यक्तियों को करेगा जो साहित्य कला में वो हों। मतलब ध्यान से सुनिए, कुल भय छः बटे छः, जिनमें से पाँच बटे छः ये है। ये क्या है? एक बटे तीन स्थानीय निकाय, ठीक। उसके बाद आ जाइए, एक बटे तीन के तीन पार्ट हो गए। एक बटे बारह स्नातक देंगे, एक बटे बारह, एक बटे बारह क्या होगा? शिक्षक संघ द्वारा, मतलब शिक्षकों का चुनाव होगा। एक बटे तीन राज्य विधानसभा द्वारा निर्वा-, निर्वाचित होंगे। एक बटे छः अलग अलग क्षेत्रों में पारंगत लोगों द्वारा। विधान परिषद की संपूर्ण सदस्य संख्या क्या है? विधान परिषद की सदस्य संख्या है उत्तर प्रदेश की सौ। विधान, राज्य विधानसभा की सर्वाधिक संख्या थी उत्तर प्रदेश में, ठीक है। भारतीय संविधान के एक सौ बासठ के शीर्षक के संबंध में कौन सा राज्य की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार? दिल्ली की विधानसभा विभाजित है सत्तर भागों में। अब ये प्रश्न यूपीपीएससी में पूछ रखा है एक बार, ठीक है। हाँ, अब आ जाइए मुख्यमंत्री और मंत्री। याद रखिए ये सबका मुख्यमंत्री का कामकाज लगभग वैसा ही है। उत्तर प्रदेश की पहली मुख्यमंत्री कौन थी? महिला, ये थी सुचेता कृपलानी। मंत्रियों के वेतन भत्तों का निर्धारण किया जाता है राज्य विधान मंडल द्वारा, ठीक है। कुछ राज्यों के बारे में विशेष संदर्भ, मतलब जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री की कार्यविधि, ये सब पुराना हो चुका है, ठीक है। जरा सा मैं आपको न्यायपालिका पे ले चलता हूँ, ये पुराना है तो इससे बहुत ज़्यादा नहीं आएगा। न्यायपालिका पे आ जाइए। न्यायपालिका से संबंधित वीडियो मैं ऑलरेडी पूरी बना चुका हूँ, मतलब सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय और सबॉर्डिनेट कोर्ट्स के बारे में पूरी वीडियो बना चुका हूँ, आप उसको देखिएगा, बड़ी ज़बरदस्त वीडियो है। निम्न में से कौन अभिलेख का न्यायालय है? दोनों, सर्वोच्च न्यायालय उच्च न्यायालय दोनों क्या करता है? अभिलेख न्यायालय है, मतलब अपनी चीज़ों को लिख देता है, उसके बाद उन्हीं को दोबारा वो करता है, रेफरेंस मान के डिसीजन दे सकता है। अगला आ जाइए, कार्यकारी न्यायाधीशों की नियुक्ति की जाती है उच्च, याद रखिएगा कार्यकारी न्यायाधीशों की नियुक्ति की जाती है कहाँ पे? संविधान के 223 के तहत कार्यकारी मुख्य न्याय, न्यायाधीश और जितने भी न्यायाधीश हैं दोनों का वर्णन है, ठीक है। अब अगला आ जाइए, केंद्रीय कानून, इस टाइप के प्रश्न को आप पढ़ लीजिए। इस टाइप के प्रश्न को एक बार फिर से मैं बता दूं, जैसे ये प्रश्न फिर आएगा कहीं ना कहीं। केंद्रीय कानूनों का संवैधानिक वैधता के संदर्भ में भारत के सर्वोच्च न्यायालय की अनन्य आधिकारिकता है, ठीक। सर्वोच्च न्यायालय भारतीय संविधान का संरक्षण, ये दूसरा भी सही है, पहला भी सही है, लेकिन दोनों एक दूसरे की सही व्याख्या नहीं करते हैं, मतलब दोनों का अलग-अलग कंटेंट है। भारत में न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति का प्रयोग किसके द्वारा किया जाता है? दोनों, सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय द्वारा, ठीक है। अगला आ जाइए, न्यायिक पुनरावलोकन का मतलब भाई कोई भी कानून बन गया तो भैया न्यायिक पुनर्अवलोकन का मतलब अपने ही न्याय को दोबारा जांचना, एक लाइन में समझिए। भारत का संघीय न्यायालय किस वर्ष में स्थापित किया गया? उन्नीस सौ सैंतीस में, ठीक है। अगला मंत्रिमंडल, ये तो फर्जी प्रश्न है। भारत के सर्वोच्च न्यायालय के कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति करता है कौन? राष्ट्रपति, ठीक है। 126 के तहत मुख्यमंत्री का पद रिक्त है तो कार्यवाहक का काम किया जा सकता है। कौन? सर्वोच्च न्यायालय के एडहॉक न्यायाधीश की नियुक्ति करता है राष्ट्रपति के सहमत से भारत का मुख्य न्यायाधीश। अगला आ जाइए, मैं भारत के संविधान के प्रति सच्चा विश्वास और सच्ची निष्ठा रखूंगा, भारत की संप्रभुता अखंडता को बनाए रखूंगा, अपने कर्तव्यों का ये कौन करता है? भारत के मुख्य न्यायाधीश द्वारा ली जाने वाली शपथ है। उच्चतम न्यायालय में संविधान के निर्वचन से संबंधित मामलों की सुनवाई के लिए कितने न्यायाधीश होने चाहिए? कम से कम पाँच। याद रखिए, संविधान से संबंधित, संविधान के निर्वचन, कभी भी संविधान का निर्वचन करना हो तो कम से कम पाँच लोगों की संख्या होनी चाहिए न्यायाधीशों की। सर्वोच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना पद त्याग पत्र देता है किसको? राष्ट्रपति को देता है। उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों का वेतनमान कौन निर्धारित करता है? ये संसद द्वारा होता है, ठीक, उच्चतम न्यायालय के। भारतीय संविधान के से किस अनुच्छेद में कौन से सर्वोच्च न्यायालय द्वारा संविधान के अनुल्लंघनीय मौलिक ढांचा, मौलिक ढांचा क्या है? एक दो तीन, एक दो चार, ठीक, ये देख लीजिए। आर्टिकल 226 उच्च न्यायालय के रिट है, आर्टिकल 32 सर्वोच्च न्यायालय की मौलिक अधिकारों से संबंधित रिट है, ठीक है। और आ जाइए, केंद्र एवं राज्य सरकारों के विवादों का समाधान करना किसके अंतर्गत आता है? प्रारंभिक क्षेत्राधिकार। मैंने आपको बताया था प्रारंभिक क्षेत्राधिकार के बारे में सर्वोच्च न्यायालय के। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद संवैधानिक विवाद में सर्वोच्च न्यायालय के अपीली क्षेत्राधिकार से संबंधित है? संवैधानिक विवाद मामले में याद रखिएगा ये 132। भारत के राज्य क्षेत्र में किसी दंडिक अन्य कार्रवाई में किसी निर्णय की अपील उच्चतम न्यायालय में होगी, आर्टिकल 132। यह आर्टिकल मैं एकदम लिखा के रटा चुका हूँ। भारत के सर्वोच्च न्यायालय का परामर्शदात्री अधिकार प्रयुक्त होता है, सार्वजनिक महत्व के कानून मामलों में राष्ट्रपति को परामर्श देता है, ठीक है, एक सौ तिरालीस। ठीक, एक और देख लीजिए, एक अभी बड़ा ज़बरदस्त प्रश्न आने वाला है, मैं देख रहा हूँ। भारतीय सर्वोच्च न्यायालय ने संविधान के आधारभूत बेसिक ढांचा, बेसिक स्ट्रक्चर को कब एक्सप्लेन किया? उन्नीस सौ तिहत्तर केशवानंद भारती मामले में। भारत का सर्वोच्च न्यायालय एक अभिलेख न्यायालय है। इसके सभी निर्णयों का भाई क्या होता है, जितने अभिलेख का मतलब जो निर्णय दे दिया उसको संकलित करके रख दिया जाएगा, फिर आगे रेफरेंस के रूप में यूज होगा। अगला, लाभ का पद परिभाषित हुआ सर्वोच्च न्यायालय। लाभ का पद कब परिभाषित हुआ? सर्वोच्च न्यायालय, याद रखिएगा। लाभ के पद का उल्लेख संविधान के 102 में हुआ, किंतु लाभ का पद इस पर्टिकुलर वर्ड को कब कहा गया? सर्वोच्च न्यायालय ने बताया, ठीक, दिया। बंदी प्रत्यक्षीकरण के अंतर्गत एक व्यक्ति बिना मुकदमा चलाए बंदी बनाया जा सकता है तीन महीने के लिए। जनहित याचिका की शुरुआत किसके द्वारा हुई? न्यायिक पहल के द्वारा हुई, ठीक है। एक और अगला प्रश्न, एक और इम्पोर्टेंट याद रखिएगा, व्यक्तिगत स्वतंत्रता के लिए उच्च न्यायालय उच्च न्यायालय के किस रिट को जारी कर सकता है? बंदी प्रत्यक्षीकरण। निम्न में से एक रिट में कार्यवाही लंबित होने की दशा में लागू की जाती है, उत्प्रेषण, ठीक। अच्छा, मैं थोड़ा जल्दी जल्दी इसलिए पढ़ा रहा हूँ ताकि 800 पहुँच गया है।
ठीक है, अब एक काम करते हैं, बचे हुए 200 को मैं एक तीसरी वीडियो बना दूंगा, मुझे माफ़ करिए बहुत देर हो गया। अब क्योंकि मैं या तो एक्सप्लेन करके पढ़ाऊँ तो वो ज़्यादा सही है, ऐसे जल्दबाजी में मैं नहीं पढ़ा सकता। मैं अगली वाली वीडियो में इसको कंप्लीट कर दूंगा। Thank you so much. अब सिर्फ 300 बचे हैं, वो अगली वीडियो में पूरा हो जाएगा।